Hello students, myself Mukesh Vaishnav. I am senior zoology faculty uh, in CLC team zoology. बेटा आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दंगल जो है वो एट को हम डिस्कस करने जा रहे हैं मेरे बच्चों। और आज ये दंगल जो एट हुआ है बड़ा ही प्यारा जो है वो पेपर है, क्योंकि लाइन टू लाइन एनसीईआरटी है। जिस बच्चे को लाइन टू लाइन एनसीईआरटी याद है, जिस बच्चे ने एक एक सिंगल वर्ड एनसीईआरटी का बना पढ़ा है, वो बिल्कुल फोड़ के आएगा इस पेपर को, है ना बेटा। और आजकल 100% पेपर कहाँ से आता है? एनसीईआरटी से आता है, संजीवनी से आता है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए पहले क्वेश्चन को हम जो है वो डिस्कस करते हैं। बच्चों इसके अंदर हमें correct select the correct statement, correct statement जो है वो देखना है। और अगर हम बात करें कि बेटा करेक्ट स्टेटमेंट अगर हमें देखना है तो लीजिए जो है करेक्ट स्टेटमेंट की अगर हम बात करें, आफ्टर पहला इसमें स्टेटमेंट है after ovulation the ruptured follicle is converted to a structure called corpus luteum which secrete mainly estrogen. बेटा हमें पता है कि जो कॉर्पस ल्यूटियम जो होती है ना वो तो मेनली प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करती है। एस्ट्रोजन जो होती है, हालांकि एस्ट्रोजन भी थोड़ा सा सिक्रेट कर देगी, बट मेनली जो है प्रोजेस्ट्रॉन, कॉर्पस ल्यूटियम जो है मेनली प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करती है। तो मेनली जो है यहां पर आया है एस्ट्रोजन, तो फिर ये रॉन्ग हो जाता है बेटा। एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करती है बट मेनली करती है प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन। चलो अगली कहानी देखते हैं। The progesterone is synthesized and secreted mainly by the growing ovarian follicles. बेटा ओवरी के अंदर ओवरियन फॉलिकल्स बनती है और ओवरियन फॉलिकल्स की फॉर्म में आपको पता है ओवरा कहो, ओवम कहो, सेकेंडरी oocyte कहो, वो बनती है। तो हम ये कहेंगे जो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है, फाइनली ग्राफियन फॉलिकल बनती है, उसके अंदर सेकेंडरी oocyte बैठी रहती है, आपको पता है। तो ये जो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट होता है इसमें थीका इंटरनल लेयर जो है वो सिक्रेट करती है क्या? एस्ट्रोजन, फीमेल हार्मोन एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करती है। और यहां क्या लिखा हुआ है? प्रोजेस्ट्रॉन, तो ये भी रॉन्ग हो जाता है बेटा। ग्रोविंग जो ओवेरियन फॉलिकल्स हैं वो तो एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करती है ना कि प्रोजेस्ट्रॉन, तो ये भी रॉन्ग हो जाता है। अगला जो स्टेटमेंट है वो देखते हैं बेटा, और वो स्टेटमेंट जो है वो क्या है? प्रोजेस्ट्रॉन सपोर्ट्स प्रेगनेंसी। बिल्कुल प्रेगनेंसी जो है, प्रेगनेंसी हार्मोन बोलते हैं प्रोजेस्ट्रॉन को, और ये प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है, एकदम करेक्ट है। Progesterone also act, progesterone also act on the mammary glands. Progesterone जो है मैमरी ग्लैंड पर भी जो है वो काम करता है। और हम ये कहेंगे कि मैमरी ग्लैंड पर, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कह रही है आपकी संजीवनी, आपकी एनसीईआरटी कह रही है बेटा।
एनसीईआरटी ने जो लिख दिया है बिल्कुल करेक्ट है, इंग्लिश के एनसीईआरटी ने जो लिख दिया बिल्कुल करेक्ट है। बेटा मैमरी ग्लैंड में क्या करवाता है ये, वहाँ पर ये स्टिमुलेट करता है formation of alveoli, sac like structure, sac like structure के फॉर्मेशन को जो है स्टिमुलेट करेगा। भाई हार्मोन का काम क्या होता है? हार्मोन का काम होता है किसी भी जो है चीज को स्टिमुलेट करना। तो स्टिमुलेट करेगा ये किस चीज को कि मैमरी ग्लैंड में एल्वोलाई का फॉर्मेशन हो, सैक लाइक स्ट्रक्चर बने। और अगर सैक लाइक स्ट्रक्चर बनेगी तो उनके अंदर जो है वो मिल्क तो जो है बनेगा ही सही, तो हम ये मिल्क जो है वो स्टोर होगा ही सही। तो हम ये कहेंगे जिससे क्या होगा, मिल्क स्टोर होगा, sac like structure which store milk, और मिल्क जो है स्टोर होगा तो कहीं ना कहीं मिल्क का सिक्रेशन भी होगा बेटा। तो मिल्क का सिक्रेशन जो है वो भी हो रहा है यहाँ पर। तो हम ये कहें, आप अब यहाँ पर आप ये कहोगे कि सर मिल्क को इजेक्ट कराने वाला, मिल्क को बाहर लाने वाला तो ऑक्सीटोसिन है, फिर ये एनसीईआरटी ने जो है वो क्या लिख दिया है बेटा, एनसीईआरटी ने जो लिख दिया है उसको भी स्टेटमेंट की फॉर्म में ध्यान रखना कि हाँ कहीं ना कहीं जो है ये कहानी भी है कि भाई ये जो है मिल्क सिक्रेशन जो है वो करवा रहा है यहाँ पर। फॉर्मेशन ऑफ एल्वोलाई, एल्वोलाई का जो है डेवलपमेंट कराता है, सैक लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, उनमें स्टोर, ताकि मिल्क स्टोर हो, हम्म, और जो है मिल्क सिक्रेशन जो है होगा। मिल्क सिक्रेशन फिर से रिपीट कर रहा हूं कि milk secretion, milk ejection, milk को बाहर लाने वाला, मैमरी ग्लैंड से मिल्क बाहर लाए, आपको पता है वो ऑक्सीटोसिन होता है। बच्चों अगर हम बात करें कि जो है आप हायर स्टडी में पढ़ते हो कि पीआरएल, प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन जो होता है वो पीआरएल और एक ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, ये मिल्क जो है वो फॉर्मेशन करवाने वाले, मेमोरी ग्लैंड में मिल्क फॉर्मेशन कराएँगे। और पीआरएल जो होता है वो पीआरएल प्रोलैक्टिन जो है मिल्क को वो भी बाहर लाता है, मेमोरी ग्लैंड से मिल्क को बाहर लाने में हेल्प भी वो करता है। बट एनसीईआरटी जो है एक कहानी और लिखती है, और वो क्या लिखती है यहाँ पर कि ये मिल्क सिक्रेशन इसने लिख दिया है, तो हम कहीं ना कहीं स्टेटमेंट में ध्यान रखेंगे कि स्टेटमेंट में हमें ये सही करना है, ये स्टेटमेंट हमें सही करना है। ये एंडोक्राइनोलॉजी में एनसीईआरटी ने लिखा है बेटा, तो ये जो है सही हो गया, करेक्ट हो जाता है। लास्ट इसके अंदर estrogen also regulate male sexual behaviour. बेटा मुझे एक चीज बताओ रे, मेल सेक्सुअल जो बिहेवियर है, मेल का हार्मोन तो जो है वो कौन सा होता है, androgen. Andros means male, genon means to secrete, तो एंड्रोजन होता है वो तो, न कि एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन तो फीमेल का हार्मोन है, है ना। तो बच्चों ये जो है वो गलत हो जाता है, आपको बताया। और यहाँ पर जो सही है वो सही है कौन सा, according to NCERT third option यहाँ पर सही है बेटा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्यारे बच्चों दंगल 8 का हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, और अगला क्वेश्चन अगर हम देखें बेटा तो देखिए what is true about renin and rennin respectively. बेटा हम देखें कि जो है एक तो है यहाँ पर जो है सिंगल एन वाला, ये सिंगल एन वाला रेनिन, और एक है डबल एन वाला रेनिन। ये डाइजेस्टिव सिस्टम का है, ये एक्सक्रेटरी सिस्टम का है। बच्चों अगर हम बात करें, पहला अगर हम देखें कि भाई आ, ये जो है ये बेटा यहाँ पर अगर हम बात करें कि ये इसके लिए और बाद वाला जो है इसके लिए, तो बेटा देखो पहले के अंदर देखो पहला क्या लिखा हुआ है, सिक्रेटेड बाय पेप्टिक और चीफ सेल्स। तो बेटा मुझे बताओ पेप्टिक और चीफ सेल तो ये वाला जो है डबल एन वाला जो है वो सिक्रेट करती है, ना कि सिंगल एन वाला। और हम, हम कहें जेजीए जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस, वो सिंगल एन वाला जो है वो सिक्रेट करता है, ना कि डबल एन वाला। तो ये जो है बेटा यहाँ पर रॉन्ग हो जाता है, हम ये कहें रॉन्ग हो जाता है। बेटा हम ये कहें फंक्शन अगर हम देखें तो फंक्शन जो है digestion of milk protein, digestion of milk protein जो है वो बाद वाले का इसका काम है। और बच्चों अगर हम बात करें कि इंक्रीज जीएफआर वो पहले वाले का काम है, तो ये भी उल्टा लिखा हुआ है, इसको भी जो है हम ये भी रॉन्ग हो जाता है। रिलेटेड विद हम ये कहेंगे डाइजेशन, डाइजेशन से बाद वाला रिलेटेड है, और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन से पहले वाला रिलेटेड है, तो बेटा ये भी रॉन्ग हो जाता है। हाँ एक चीज यहाँ पर जो है सही हो जाएगी कि दोनों एंजाइम्स में काउंट होते हैं, तो बोथ आर एंजाइम्स, ये कहानी सीधे सीधे बेटा हम तो ये बात कर रहे हैं बेटा कि इधर पीछे वाला काम जो है आगे वाले का है और आगे वाला जो काम है वो पीछे वाला का है, तो ये तीनों तो जो है वो रॉन्ग हो जाते हैं, बचा कौन सा है, बोथ आर एंजाइम्स, तो दोनों एंजाइम्स हैं। ये कहानी है बेटा, बड़े आसान जो है तरीके से पढ़ते हैं। हिंदी वाले बच्चे और देख लो कि अगर हम बात करें कि एक तो जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस जो है वो रेनिन जो है वो स्रावित करता है, और एक पेप्टिक और मुख्य जो है कोशिकाएं जो है वो भी जो है रेनिन स्रावित करती हैं। लेकिन अगर हम कहें कि पेप्टिक और मुख्य कोशिकाएं जो है कौन सा वाला, डबल एन वाला रेनिन, और ये जो जेजी है वाला वो जो है सिंगल एन वाला रेनिन। तो ये जो है कहानी है बेटा। तो दुग्ध प्रोटीन का पाचन, दुग्ध प्रोटीन का पाचन डबल एन वाला, और जीएफआर को बढ़ाना ये सिंगल एन वाला। बच्चों अगर हम बात करें कि पाचन, पाचन का काम जो है ये बाद वाले का, और ग्लोमेरुलर परिनिस्यंदन ये काम है पहले वाले का। तो बेटा ये तो जो है क्रमशः नहीं लिखा हुआ है, और क्रमशः नहीं लिखा हुआ है इस कारण से तीनों गलत हो जाते हैं, तो दोनों एंजाइम है ये सही हो जाता है। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। बेटा जी दंगल08 का जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, और अगला क्वेश्चन अगर हम लें तो फिल इन द ब्लैंक वाला क्वेश्चन है, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है बेटा। हम ये कहें कि मेल के अंदर एक तो एफएसएच और एक एंड्रोजन, ये क्या करते हैं कि रेगुलेट करते हैं किसको, स्पर्मेटोजेनेसिस को। तो अगर स्पर्म का प्रोडक्शन जो होता है उसको आप जो है स्पर्मेटोजेनेसिस बोलते हो, spermatogenesis, spermatogenesis, genesis, genesis means formation, formation of sperm. Sperm के फॉर्मेशन को अगर कोई स्टिमुलेट करने वाला अगर पिट्यूटरी हार्मोन है तो वो एफएसएच होता है, और हम ये कहेंगे इसमें हेल्प करने वाला कोई मेल हार्मोन होता है तो वो एंड्रोजन। में ये कहानी है बेटा, इसको बड़ा आसान तरीके से हम पढ़ते हैं। बाकी और सब तो आप जानते हो, और सबकी जो है कहानी क्या होती है। इंटरस्टिशियल सेल्स स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये जो है इसको आप जो है इंटरस्टिशियल सेल्स को स्टिमुलेट करेगा, एंड्रोजन का सिक्रीशन करवाएगा।
टेस्टोस्टेरोन जो है वो तो इससे मैच हो गया, ये तो एंड्रोजन ही है, तो एंड्रोजन है तो जो है स्पर्म स्पर्मेटोजेनेसिस में ये हेल्प भी करेगा, बट यहाँ पर ये जो है ये लेडिक सेल्स वाला जो है लेडिक सेल्स को स्टिमुलेट करने वाला आ गया। यहाँ पर एंड्रोजन तो है बट हम ये कहें यहाँ पर एलएच आ गया बेटा, और एलएच आ गया है तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को ही आप आईसीएसएच भी बोलते हो, इंटरस्टिशियल सेल्स स्टिमुलेटिंग हार्मोन भी बोलते हो, ये भी लेडिक सेल्स को स्टिमुलेट करता है, एंड्रोजन का सिक्रेशन कराता है। यहाँ पर भी एलएच आ गया, तो ये एलएच, आईसीएसएच, एलएच ये यहाँ पर आ गए ना बेटा, तो यहाँ पर आ गए तो इनका तो काम होता है लेडिक सेल्स को, इंटरस्टिशियल सेल्स को स्टिमुलेट करना और एंड्रोजन का, टेस्टोस्टेरोन का सिक्रेशन कराना। बाद में हम ये जानते हैं कि हाँ टेस्टोस्टेरोन जो एंड्रोजन होता है, जो टेस्टोस्टेरोन होता है वो स्पर्मेटोजेनेसिस में हेल्प करता है, ये इसमें हेल्प करता है। और पिट्यूटरी का जो एफएसएच होता है वो इस प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। तो बेटा ये कहानी है, कुल मिलाकर आप इसमें देखोगे तो सबसे जो Best ऑप्शन आएगा वो एफएसएच और एंड्रोजन। और बेटा ये सब मैं नहीं कह रहा हूँ ना बेटा, ये साफ साफ जो लाइन है, स्टेटमेंट है, वो आपकी एनसीईआरटी के स्टेटमेंट है। इन क्वेश्चंस के अंदर एनसीईआरटी के स्टेटमेंट है सारे के सारे, सारी कहानियां आपकी संजीवनी आपकी एनसीईआरटी कह रही है। एनसीईआरटी में आप ये सब चीजें जो है रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, एंडोक्राइनोलॉजी में देख सकते हो, एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर ये देख सकते हो, एक एक लाइन सिंगल लाइन पढ़ सकते हो वहां पे, और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में तो आप जानते ही हो। तो ये कहानी है बेटा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा ये मेरे प्यारे बच्चों। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका इवोल्यूशन से है, साल्टेशन एज। बेटा साफ साफ एनसीईआरटी लिखती है कि साल्टेशन क्या होता है, सिंगल स्टेप, सिंगल स्टेप में होने वाला लार्ज म्यूटेशन, उसको आप साल्टेशन बोलते हो। यही इसकी डेफिनेशन है। साल्टेशन की डेफिनेशन है कि सिंगल स्टेप में होने वाला लार्ज म्यूटेशन। तो आप समझ ही गए होंगे, बाकी तो क्या हो जाते हैं, रॉन्ग हो जाते हैं, सीधी सी बात है बेटा जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हम लेते हैं बेटा जी, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है 105। बेटा 105 की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 105 की क्या कहानी है भाई? इसके अंदर कहानी यह है, मैच the column वाला है। ड्रग्स में अगर हमने ओपियोइड्स लिया तो ओपियोइड्स जो है वो क्या करता है? ओपियोइड्स जो होता है वो CNS, central nervous system and GI tract, इन ये यहाँ पर इनके रिसेप्टर होते हैं, तो यहाँ पर इसको जो है कहीं ना कहीं इसको इफेक्ट, इस पर इफेक्ट करेगा। और हम ये कहेंगे कि ये जो ओपियोइड्स है ये कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, तो इसका जो है पेपावर सोमनीफेरम, पेपावर सोमनीफेरम, पेपावर सोमनीफेरम जो है वो प्लांट है, ओपियम पोपी प्लांट भी बोलते हैं आप, तो वहां से जो है वो आता है। तो हम ये कहेंगे कि बेटा इसके अंदर तो अगर हम बात करें कि फर्स्ट के अंदर जो है वो सी और ए ये हो जाता है, तो हम ये कहें इसके अंदर जो है देख लेते हैं हम कि फर्स्ट के अंदर जो है, फर्स्ट के अंदर जो है वो सी और ए किसमें आ रहा है भाई, इन दोनों में आ रहा है, इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है। तो अभी देखते हैं आगे। कैनेबिनोइड्स की अगर हम बात करें तो बेटा कैनेबिनोइड्स जो है वो कैनेबिस सटाइवा प्लांट से, कैनेबिस, कैनेबिनोइड्स जो है वो कहाँ से, कैनेबिनोइड्स के अंदर आप जो है ग्रुप ऑफ केमिकल्स होते हैं, बच्चों बहुत सारे केमिकल्स बनाए जाते हैं, बट हम ये कहेंगे कहाँ से, कौन से प्लांट से, कैनेबिस सटाइवा से जो है वो ये मिलते हैं। और ये करते क्या हैं बेटा, ये ब्रेन पर और कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम, कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम पर हमला करते हैं। ये लीजिए, यहाँ इनके रिसेप्टर होते हैं। तो ये जो है कहानी है बेटा इसके अंदर। तो हम ये कहेंगे इसके अंदर जो है वो चला जाएगा कैनेबिनॉइड सेकंड के अंदर ए और बी, स्मॉल ए और बी। तो हम ये कहेंगे स्मॉल ए एंड बी कहां पर है भाई, यहां पर है, ये चला जाएगा। बच्चों अगर हम बात करें कोका एल्कलॉइड्स, कोका एल्कलॉइड्स जो है इसका प्लांट जो होता है वो होता है एरिथ्रोजाइलम कोका, एरिथ्रोजाइलम बहुत जालिम पौधा है, एरिथ्रोजाइलम कोका, कोका एल्कलॉइड जो है वो यहां से मिलता है और ये कहीं ना कहीं सीएनएस को जो है इफेक्ट करता है। बेटा इन सब चीजों का यूज करने से यूफोरिया, हेलुसिनोजन होता है, है ना, स्वप्न लोक में सुखाभास जिसे आप कहते हो, है ना, सुखाभास, स्वप्नों की दुनिया में पहुंच जाना, तो वो किससे कहानियां होती है, क्लास में पढ़ती हैं बेटा जी हम, तो वो किससे कहानियां जो है बनती है। तो थर्ड के अंदर कोका एल्कलॉइड्स जो है उसके अंदर जो है चला जाता है बी और सी, ये चला जाता है। तो ये जो है आपका थर्ड सही हो जाएगा बेटा जी इसके अंदर। तो ये जो है कहानी है बेटा, फिर से बता देता हूँ, यूफोरिया, हेलुसिनेशन बेटा ये जो है हम ये कहेंगे कि सुखाभास, सपनों की दुनिया में पहुंच जाना, कि भाई वो जो है वो जैसा सोच रहा है वो अपने आप को एनर्जेटिक सोचता है, वो अपने आप को जो है सोचता है ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, तो वो किससे कहानियां बनती है बेटा क्लास के अंदर हम देखते हैं। तो ये कहानी बनेगी यहाँ पर, बट जब आएगा तो धरती पर जब वो पहुंचेगा, हम्म, जब उसको जो है वो ड्रग्स एडिक्शन जो है, जो ड्रग एडिक्ट लोग हैं, जब ये इनका नशा जब उतरता है तो फिर वो कहाँ आ जाते हैं उनको पता है। तो ये कहानी है बेटा, पढ़ते ही हैं हम इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी हम, और अगला क्वेश्चन होगा कौन सा वाला वो बेटा। अब हम बात करें क्वेश्चन नंबर 106 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 106 में functional residual volume, functional residual capacity भी बोल सकते हैं आप, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम भी बोल सकते हैं। तो बेटा लंग्स में ऐसा रिजर्व वॉल्यूम जो कभी भी उससे बाहर नहीं जाता, एक तो आरवी होता है, रेजिडुअल वॉल्यूम होता है, और उसके साथ में प्लस कर दीजिए उसका दोस्त एक और बैठा रहता है, और वो बैठा रहता है कौन, ईआरवी, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और इन दोनों को प्लस करने के बाद ईआरवी, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और रेजिडुअल वॉल्यूम, इन दोनों को मिलाकर आप बोलते हैं एफआरवी, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, उसको मिलाकर बोलते हैं फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम। ये कहानी है, तो इस आसान क्वेश्चन है बेटा। अगला क्वेश्चन की अगर हम बात करें कि भाई अगला क्वेश्चन, तो इसमें आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें बच्चों तो देखिए कौन सा होगा बेटा। अगला क्वेश्चन हम ले रहे हैं question number 107, what is incorrect about MOET। MOET के अंदर आपको इनकरेक्ट को देखना है बेटा, और इनकरेक्ट में सबसे पहला स्टेटमेंट है कि multiple ovulation embryo transfer technology. तो एमओईटी की फुल फॉर्म यही होती है बेटा, multiple ovulation embryo transfer technology, इसकी फुल फॉर्म होती है।
In this method a cow, एक कोई भी जो है काव है उसको जो है हम हार्मोन से जो है वो करते हैं, ट्रीट करते हैं। कौन सा हार्मोन? एफएसएच लाइक एक्टिविटी वाला। और क्या करवाते हैं उसमें? फॉलिकुलर मैचुरेशन कराते हैं और सुपर ओवुलेशन कराते हैं। तो ये दोनों बेटा हम ये कहें कि ये दोनों जो हैं वो तो करेक्ट हैं। हमें जो है क्या करना है, हमें इसमें इनकरेक्ट देखना है बेटा। देखो अगर हम बात करें कि the animals is either mated with an elite bull और आर्टिफिशियल इंसेमिनेटेड, तो बेटा ये भी ठीक है कि कोई भी जो है उसका हम ये कहते हैं कि जंतु के कुलीन वर्ग के जो बुल है उसके साथ जो है उसका सहवास होता है, कृत्रिम वीर्यसेचन करवाया जाता है, तो ये भी सही हो जाता है। इसके अंदर अगर हम बात करें कि द इसमें जो इनकरेक्ट देखना है तो the fertilized egg at eight to thirty two cells stage are recovered surgically and transfer to surrogate mother. तो इसके अंदर जो रॉन्ग हो जाता है बेटा ये वाला जो है रॉन्ग हो जाता है और ये इसका जो है आंसर चला जाता है। तो हम ये कहेंगे ये तीनों जो सही है तो ये तो आंसर नहीं जाएंगे, इसका आंसर जो जाएगा वो कौन सा जाएगा, ये वाला आंसर जाएगा। क्यों? आप ये कहोगे सर ये क्यों गलत हो गया, क्यों इनकरेक्ट हो गया? क्योंकि यहां पर जो है बेटा ये सर्जिकल नहीं, यहां पे आना चाहिए था नॉन सर्जिकल, कोई सर्जरी नहीं करते हैं, नॉन सर्जिकल जो है वो ऐसा किया जाता है। The fertilized egg at eight to thirty two cells stage are recovered, अगर यहां पर आता non surgically and transfer to surrogate mother तब तो ये सही हो जाता, बट सर्जिकली निकाला जाए ऐसा नहीं है, नॉन सर्जिकली जो है वो ले लिए जाते हैं। तो ये बेटा यहां पर जो है इनकरेक्ट जो है ये वाला हो जाता है, तो ऑप्शन चला जाएगा इसमें कौन सा, फोर्थ। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी बेटा। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बेटा बात करें क्वेश्चन नंबर 108 की, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस। इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस के अंदर क्या होता है बेटा? इरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस के अंदर क्या हीमोलाइटिक डिजीज ऑफ न्यूबॉर्न है? न्यूबॉर्न की जो है क्या हीमोलाइटिक डिजीज है? क्या इसमें आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होता है? बिल्कुल ऐसा होता है, तो हम ये कहेंगे ये जो है इसमें सही है। उसके अलावा क्या आरएच जो है इनकॉम्पेटिबिलिटी की वजह से होता है? हाँ बिल्कुल, जो फादर होते हैं वो आरएच पॉजिटिव, जो मदर है आरएच नेगेटिव, आरएच इनकॉम्पेटिबिलिटी की वजह से हम ये कहेंगे कि ये होता है। पहले बच्चे पे इफेक्ट नहीं होगा, पहला बच्चा जो है आरएच पॉजिटिव जो है वो बच्चा है, पहले बच्चे की वजह से तो कुछ नहीं हो रहा, लेकिन जो सेकंड जो बच्चा है उस सेकंड बच्चे में जो है सीवियर एनीमिया, जॉन्डिस जैसे कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, वो आप पूरी कहानी जानते हो। तो बेटा हम ये कहेंगे कि इसमें बहुत जो है वो चला जाएगा। No role of RH factor, नहीं आरएच फैक्टर का तो रोल है ही सही। बेटा हम अगर एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस की अगर हम बात करते हैं तो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस के अंदर अगर हम ये कहें कि जो मेल है वो तो है आरएच पॉजिटिव और जो फीमेल है वो आरएच नेगेटिव। हम ये कहेंगे कि जो है वो क्या बना, वो जो है अगर हम बात करें एम्ब्रियो जो है वो बना, और एम्ब्रियो जो बना बेटा वो एम्ब्रियो जो है वो कैसा है, वो आरएच जो है वो पॉजिटिव वो है।
बेटा हम ये कहेंगे ये पहला बच्चा जब जन्म लेगा तो ये जो यहाँ प्लेसेंटा होता है तो प्लेसेंटा टूटेगा, कहीं ना कहीं ब्लड जो है वो मदर के जो है वो ब्लड से कांटेक्ट में आएगा और हम ये कहेंगे कि जो है आर एच पॉजिटिव ब्लड के कांटेक्ट में आने से मदर के अंदर जो है वो क्या बनेगा, मदर के अंदर आर एच एंटीबॉडी बन जाएगी। जो आर एच एंटीबॉडी है वो आर एच एंटीबॉडी जो है वो क्या करेगी कि जब सब दोबारा जब प्रेगनेंसी होगी, जब सेकंड एम्ब्रियो बनेगा, अगर हम बात करें कि फिर से प्रेगनेंसी होगी और फिर से प्रेगनेंसी होगी, जब सेकंड जो है वो एम्ब्रियो बनेगा, तो बेटा सेकंड एम्ब्रियो के अंदर क्या कहानी होनी है? सेकंड एम्ब्रियो के अंदर अगर हम बात करें ये कहानी होनी है कि ये आर एच एंटीबॉडी अंदर चली जाएगी और ये जो सेकंड जो बेबी होगा उसकी जो आरबीसी है उन आरबीसी का जो है वो क्या करेगी, उनका डिस्ट्रक्शन करेगी, उनका जो है डिस्ट्रक्शन करेगी, उनका क्लम्पिंग करेगी। तो इस बच्चे के अंदर जो सेकंड एम्ब्रियो है उसके अंदर क्या होगा कि उसके अंदर आरबीसी के डिस्ट्रक्शन से, क्लम्पिंग से सीवियर एनीमिया हो जाएगा, जॉन्डिस जैसे करैक्टरिस्टिक आ जाएंगे। इसी को हम एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस बोलते हैं। तो हीमोलाइटिक डिजीज भी है ये न्यूबॉर्न की और आर एच इनकम्पेटिबिलिटी की वजह से भी होती है। तो बहुत इसके अंदर आंसर जाएंगे मेरे ख्याल से। जल्दी से बता दिया है बेटा मैंने, तो आपको समझ में आ गया होगा। बट क्लास में जब हम पढ़ते हैं तो इसको बहुत गहराई से डिटेल से हम पढ़ते हैं। अभी जो है आपको इसका सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर हम लेते हैं बेटा, और वो है question number 109। The special contractile protein actin is found in. Actin को देखना है कि भाई एक्टिन कहाँ मिलती है। बेटा ये एक्टिन जो मिलती है ना, ये एक्टिन के फिलामेंट जो होते हैं ना वो थिन फिलामेंट होते हैं। अगर हम बात करें कि एक्टिन के जो फिलामेंट होते हैं वो थिन फिलामेंट होते हैं, ये इस तरह के। और मायोसिन के जो फिलामेंट होते हैं ना बेटा वो थिक फिलामेंट होते हैं, मोटे फिलामेंट होते हैं मायोसिन के। तो मायोसिन के जो थिक फिलामेंट होते हैं ना ये इस तरह के। फिर से मैं बताऊं आपको, एक्टिन के पतले फिलामेंट होते हैं, ऐसे फिलामेंट होते हैं पतले वाले, और जो थिक फिलामेंट होते हैं वो एक्टिन के, एक्टिन के जो होते हैं वो थिन फिलामेंट, और मायोसिन के अगर हम बात करें मायोसिन के जो है वो थिक फिलामेंट होते हैं। बेटा अगर हम बात करें जो थिक फिलामेंट होते हैं वो डार्क बैंड बनाएंगे, भाई थिक फिलामेंट डार्क बैंड बनाएंगे जिसको आप ए बैंड बोलते हो। हम ये कहते हैं कि बेटा जो है एक्टिन के जो है वो थिन फिलामेंट जो है वो लाइट बैंड बनाएंगे, जिस लाइट बैंड को आप जो है वो क्या कहते हो, उसको जो है आप I band भी कहते हो। उसको जो है अगर हम बात करें कि भाई आप जो है कौन सा कहते हो, आप उसको बेटा जी जो है I band भी कहते हो। ये लीजिए आई जो है वो बैंड भी कहते हो। बेटा होता क्या है कि एक्टिन के जो है ये फिलामेंट ओवरलैपिंग जहां पे कर रहे हैं मायोसिन के साथ में, वो, वो डार्क बैंड का और ज्यादा डार्क एरिया नजर आएगा, तो फिर वो ए बैंड में ही शामिल होगा। ये जो है ए बैंड के अंदर ही शामिल होगा, ओवरलैपिंग वाला एरिया ए बैंड के अंदर ही शामिल होगा। और बीच में जहां पर विदाउट ओवरलैपिंग है वो है एच जोन, एच जोन। तो अगर कोई पूछे बताओ एच जोन किसका बना हुआ है, तो एच जोन में तो देखो एच जोन में तो मायोसिन है, एच जोन के अंदर तो जो है वो मायोसिन है।
ए बैंड जो है वो ए बैंड के अंदर, ए बैंड के अंदर जो है मायोसिन है और ओवरलैपिंग वाली जगह पर एक्टिन भी है। तो हम ये कहेंगे कि ए बैंड जो बना हुआ है किसका, एक्टिन प्लस मेनली जो है किसका, मायोसिन। तो ये है कहानी यहाँ पर। हाँ, अगर हम बात करें आई बैंड जो है वो सिर्फ एक्टिन का बना हुआ है क्योंकि इसमें विदाउट ओवरलैपिंग वाला पार्ट है। तो ये सब चीजें तो हम क्लास में पढ़ते हैं बेटा, ये बहुत रफली बता रहा हूं मैं जल्दी से आपको कि अगर पहला ऑप्शन हम ले thick filament of A band, भाई ये thick filament of A band है, ये सॉल्यूशन अब हम लेते हैं। Thick filament of A band है, ये thick filament of A band किसके बने हुए हैं, मायोसिन के बने हुए हैं, तो ये गलत हो जाता है, ये एक्टिन के नहीं है। Thin filament of I band, लीजिए ये आई बैंड है, आई बैंड में ओवरलैपिंग वाला एरिया नहीं आता है, फिर से बताऊं ओवरलैपिंग वाला एरिया नहीं आता है, तो सिर्फ और सिर्फ आई बैंड जो है वो थिन फिलामेंट एक्टिन से बना हुआ है, तो बिल्कुल ये चला जाता है, इसका बिल्कुल करेक्ट चला जाता है, thin filament of I band. H zone देखो तो एच जोन के अंदर ये मायोसिन के जो है वो थिक फिलामेंट है, तो एच जोन जो है विदाउट ओवरलैपिंग वाला है, बट वो ए बैंड का ही पार्ट है, तो हम ये कहेंगे ए बैंड का वो पार्ट जो विदाउट ओवरलैपिंग है, तो वो कहानी है बेटा इसके अंदर वो एच जोन है और वो मायोसिन का बना हुआ है, तो यहाँ मायोसिन का है। अगर आप कहोगे सर होल मायोफाइब्रिल ले लो आप, तो पूरा का पूरा मायोफाइब्रिल ले लो, तो पूरा का पूरा होल जो है वो नहीं ले सकते, होल मायोफाइब्रिल लेंगे तो वहां पर एक्टिन के अलावा वहां पर मायोसिन भी है बेटा। तो अगर आपको देखना है कि कौन सी वाली प्रोटीन देखनी है आपको, एक्टिन वाली अगर देखनी है तो एक्टिन वाली जो है होल मायोफाइब्रिल में तो नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी फिर से मैं बताऊं कि कुछ जगह ऐसी है जहां पर एक्टिन नहीं है। चलो आई बैंड के अंदर एक्टिन है, ओवरलैपिंग वाले पार्ट में भी चलो एक्टिन है, ओवर एक्टिन है, ओवरलैप कर रही है वो, बट मायोसिन अगर हम बात करें जो एच जोन है वो एच जोन तो केवल मायोसिन का बना हुआ है, ओवरलैपिंग वाला पार्ट दोनों का बना हुआ है। ओवरलैपिंग वाला अगर पार्ट आप लेते हैं तो एक्टिन और मायोसिन दोनों का बना हुआ है, बट एच जोन आप लेते हैं तो सिर्फ मायोसिन का बना हुआ है। तो हम ये कहेंगे कि एक्टिन होगी, मायोसिन होगी, फिर एक्टिन होगी, फिर मायोसिन होगी, ऐसे मतलब ऐसे होगा ना बेटा। तो होल मायोफाइब्रिल में तो एक्टिन मिलेगा नहीं, ये एच वाले जोन में तो मिलेगा नहीं। हाँ वो स्लाइड करते हैं जब उस समय जरूर, बट वैसे नॉर्मली नहीं मिलेगा। तो बेटा कुल मिलाकर इसमें जो सही, जो बिल्कुल करेक्ट और सबसे बेटर ऑप्शन जाता है वो जाता है thin filament of I band. मेरे ख्याल से अंडरस्टैंडिंग आपको हो गया होगा, जल्दी से मैंने आपको सॉल्यूशन के अंदर बता दिया है। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम हो क्लास के अंदर हम डिटेल में पढ़ते ही हैं, बाकी कोई बाउट, कोई भी दिक्कत हो डाउट काउंटर पे आप मिल सकते हैं, हमेशा चौबीसों घंटे आपके लिए तैयार है बेटा। आप जो है व्हाट्सएप पे आप क्वेश्चन आपको भेज सकते हैं, आप डाउट काउंटर पे मिल सकते हैं, आप क्लास के बाद मिल सकते हैं, आप क्लास में पूछ सकते हैं, कहीं पर भी आप जो है अपना डाउट कभी भी किसी भी समय सॉल्व कर सकते हैं। पूरी जो है पूरी टीम आपके लिए 24 आवर जो है वो लगी रहती है बेटा जी।
तो चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। बेटा अगला जो क्वेश्चन है वो है which one is not related with limbic system. बेटा जो लिम्बिक सिस्टम होता है ना, जो लिम्बिक लोब होता है ना, लिम्बिक सिस्टम, वो तीन चीजों से बना होता है, आपकी एनसीईआरटी कहती है amygdala, hippocampus, inner part of cerebral hemisphere, इन तीनों से शामिल होकर बना होता है लिम्बिक लोब, लिम्बिक सिस्टम। और ये लिम्बिक लोब, लिम्बिक सिस्टम फिर हाइपोथैलेमस के साथ काम करता है, मिलकर काम करता है। और हम ये कहेंगे कि बहुत सारी जो है, जो है इमोशनल रिएक्शंस को, है ना, सेक्सुअल बिहेवियर को, इन सबको रेगुलेट करने का ये काम करता है। तो बेटा यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड जो है वो रिलेटेड नहीं है, तो ये चला जाता है, not related ही हमें देखना है, तो स्पाइनल कॉर्ड चला जाता है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, बड़ा ही आसान है बेटा। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं और अगला क्वेश्चन जो है वो कहानी क्या है, अगला क्वेश्चन हम लेते हैं बेटा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन 111, 111 की अगर हम बात करें तो 111 क्या कह रहा है हमसे, interstitial space between seminiferous tubule consist of. हम ये कहेंगे ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, अगर हम टेस्टिस का ट्रांसफर सेक्शन ले तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का ट्रांसफर सेक्शन मिल जाएगा, और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का अगर ट्रांसफर सेक्शन मिल जाएगा बेटा तो एस, ये भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये भी एस टी है, ये भी एस टी है, इनके बीच में जो स्पेस है उसे बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस। और इंटरस्टिशियल स्पेस में एक तो होती है जो है लेडिक सेल्स प्रेजेंट होती है, जिनको इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हैं, और ये जो लेडिक सेल्स होती हैं, जो इंटरस्टिशियल सेल्स होती हैं, ये सिक्रेट करती हैं क्या, एंड्रोजन। ये androgen, andros means, andros means male, genon means to secrete, ऐसा हार्मोन जो मेल से सिक्रीट हो, मेल के सेक्सुअल, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक को डेवलप करेगा, स्पर्म प्रोडक्शन में हेल्प करेगा। तो स्पर्म प्रोडक्शन के लिए इसको अंदर जाना होगा, higher concentration to lower concentration, diffusion से ये अंदर चला जाएगा और वहां पर स्पर्म के प्रोडक्शन में हेल्प करेगा। तो ये सब चीजें तो हम पढ़ते ही हैं। तो एक तो बेटा लेडिक सेल्स हो गई यहां पर प्रेजेंट, एक होती है बेटा इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स, आपकी एनसीईआरटी एक एनसीईआर, यहां पर ये क्वेश्चन पहले भी एक बार आया हुआ है, अभी फिर से आपको दिया गया है सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि बेटा एनसीईआरटी की एक एक लाइन बारीकी से एक एक सिंगल वर्ड आपको अच्छे से याद होना चाहिए। कहीं से भी एनसीईआरटी के कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो एक एक चीज आपको याद होनी चाहिए कि लेडिक सेल के अलावा यहां पर इम्यूनोलॉजिकल, इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल, इसी जगह पर जो है इसी इंटरस्टिशियल सेल्स, इसी इंटरस्टिशियल स्पेस में इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स, यहां पर यह भी उसने एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, तो ये चला जाता है बेटा यहां पर। इसके अलावा अगर जो है और ऑप्शन आप देखें तो इसके अंदर जो इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल यहां पर भी होने को, बट यहां पर पीजीसी आ गई है, और पीजीसी तो आपको पता है कि पीजीसी तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की जर्मिनल एपिथेलियम में होती है जो डिवाइड होकर स्पर्म का फॉर्मेशन करती है।
यहां पर जो है, यहां पर फिर से पीजीसी आ गई है ना, तो ये दोनों तो जो है वो नहीं जाएंगे। यहां पर इंटरस्टिशियल सर्टोली सेल्स आ गई, इंटरस्टिशियल सेल्स तो फिर भी चली जाएगी, लेडिग सेल्स को बोलते हैं, बट सर्टोली सेल इसलिए नहीं जाएगी। सर्टोली सेल यहां पर एसटी के अंदर बड़ी सेल होती है जो स्पर्म को नरिशमेंट देने का काम करती है। हम ये कहेंगे कि यहाँ ऐसी बड़ी सेल्स होती हैं जो स्पर्म को न्यूट्रिशन देने का काम करती है सर्टोली सेल, तो, तो अंदर होती है। इंटरस्टिशियल स्पेस जो होता है वहां पर तो एक तो लेडिग सेल है, उसके अलावा इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स हैं, तो फर्स्ट इसके अंदर चला जाएगा। मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा बेटा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बेटा तो अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following site contain squamous epithelium as its lining. निम्न में से किस स्थान पर शल्काकार उपकला की परत होती है? बेटा शल्काकार उपकला जो होती है ना, शल्काकार उपकला को आप जो है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स भी बोलते हो या सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू भी बोलते हो। तो हम ये कहेंगे सिंपल स्क्वैमस जो एपिथेलियम होता है बेटा, ये जो स्क्वैमस एपिथेलियम होता है ये कहां पर होगा? ये बेटा बीवी के अंदर तो होगा, ये लीजिए बीवी के अंदर तो होगा। ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स की जो लाइनिंग होती है, बीवी की लाइनिंग, चाहे बीवी कैसी भी हो, आर्टरी और वेन हो, वहां पर जो है इनर मोस्ट लेयर को देखो, ये कैपिलरीज में तो एक ही लेयर होती है, उसकी जो इनर मोस्ट लेयर होती है endothelium, and endothelium is made up of blood vessel, endothelium is blood vessels की जो एंडोथीलियम है, endothelium is made up of SSEC. I am very sorry बेटा, मैं ये कहना चाहता हूं आपसे कि ब्लड वेसल्स की जो इनर मोस्ट जो लेयर होती है वो इनर मोस्ट लेयर को एंडोथीलियम बोलते हैं, और जो एंडोथीलियम होती है वो एंडोथीलियम अगर हम बात करें कि वो किसकी बनी होती है, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स और टिश्यू की बनी होती है। अब आप कहोगे सर पीसीडी में ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम होता है, यहां पर वो सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम है, डीसीडी में भी सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम है, यहां पर और यहां पर जो सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम है उसमें डिफरेंस ये होता है कि यहां पर वो ब्रश बॉर्डर जो है उसमें माइक्रोविलाई होते हैं, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस देता है, तो ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम होता है, है ना बेटा। इंटेस्टाइन के अंदर आप देखोगे कि वहां पर जो है इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो कॉलमनर एपिथेलियम है। तो ये सब जो है चीजें जो है हम पढ़े, पढ़ते हैं टिश्यू के अंदर, तो हमें पता लगता है कि जो ब्लड वेसल्स है उसकी लाइनिंग एंडोथीलियम वो एसएसईसी की बनी हुई है। एल्वोलाई जो होती है लंग्स की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, जहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, वहां पर भी एसएसईसी मिलता है। उसके अलावा जो है जहां पे अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, बोमन कैप्सूल अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, वहां पर भी एसएसईसी मिलता है। हालांकि एल्वोलाई में न्यूमोसाइट बोलते हैं, हम्म, पोडोसाइट टर्म इस्तेमाल करते हैं हम बोमन कैप्सूल में। तो ये सब चीजें जो है जब आप पढ़ते हो बेटा तो सारी चीजें आपको क्लियर होती हैं।
तो आपको समझ में आ गया होगा कि स्क्वैमस एपिथेलियम, यहाँ तो जो ऑप्शन जाएगा वो जाएगा ब्लड वेसल लाइनिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है वो जेनेटिक्स से है और अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, मैच द कॉलम का क्वेश्चन है, तो टर्नर सिंड्रोम की अगर हम बात करें तो बेटा टर्नर सिंड्रोम जो होता है वो क्या होता है, absence of a sex chromosome ये होता है। डाउन सिंड्रोम की अगर हम बात करें तो डाउन सिंड्रोम जो है वो क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ एक्स्ट्रा क्रोमोसोम होता है। बेटा अगर हम बात करें कि एडिशनल क्रोमोसोम अगर होता है तो उसे जो है आप जानते हो क्लाइनफेल्टर जो है सिंड्रोम के नाम से जो है वो जानते हो। तो ये लीजिए क्लाइनफेल्टर जो है सिंड्रोम हो जाएगा। अगर हम बात करें कि फेनिल कीटोन यूरिया जो हो जाता है वो फेनिल कीटोन यूरिया जो है वो क्या हो जाता है, मेंडेलियन जो है वो डिसऑर्डर हो जाता है। तो ये लीजिए मेंडेलियन डिसऑर्डर को आप बोलेंगे जो है फिलेन फेनिल कीटोन यूरिया। तो ये जो है कहानी है बेटा, आपको समझ में आ गई होगी ये कहानी। तो इसमें आंसर जो चला जाएगा वो चला जाएगा फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम स्टडी करें बेटा जी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है कहां से, वो क्लासिफिकेशन से है। नेरीज जो होती है बेटा, नेरीज की अगर हम बात करें तो बेटा ये डायोशियस होती है। Dioecious means sexes are separate, male अलग फीमेल अलग। अगर हम बात करें कि नेरीज के अंदर मेल अलग होता है और फीमेल जो है वो अलग होती है, तो ये जो है डायोशियस होती है। बच्चों अर्थवॉर्म और लीचेस को अगर आप देखते हो तो अर्थवॉर्म और लीचेस जो है मोनोशियस होते हैं। मोनोशियस का मीन होता है कि एक ही मेंबर मेल है, मेल का काम कर रहा है और वही फीमेल है। तो मेंबर जो है मेल और फीमेल एक ही है, तो उसके लिए मोनोशियस का मोनोशियस टर्म यूज करते हैं। हम ये कहेंगे हर्माफ्रोडाइट भी बोलते हैं उसको, मोनोशियस भी बोलते हैं। तो बेटा ये कहानी अर्थवॉर्म और लीचेस जो होती हैं उनमें सेक्सेस जो है सेपरेट नहीं होते, not separate, but Nereis के अंदर सेक्सेस आर सेपरेट, अलग अलग होते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो ये इसके अंदर आंसर चला जाएगा, सीधे सीधे जो है आंसर निकल के आ जाएगा। तो ये कहानी है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन जो है भाई वो है 115, और 115 की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 115 के अंदर सबसे पहले मैच द कॉलम वाला ही बेटा। अगर हम बात करें मैच द कॉलम में टाइफॉइड की अगर हम बात करें तो टाइफॉइड जो होता है वो टाइफॉइड को भी कॉज करता है कौन, वो कॉज करता है साल्मोनेला टाइफी, ये हो जाएगा। न्यूमोनिया, न्यूमोनिया जो है वो न्यूमोनिया को कॉज करता है कौन, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, वो जो है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी जो है वो कॉज करेगा। बच्चों अगर हम बात करें कॉमन कोल्ड, कॉमन कोल्ड को जो है वो अगर हम बात करें राइनो वायरस, ये लीजिए राइनो वायरस, ये इसका जो है कॉज करने वाला फैक्टर है। मलेरिया, मलेरिया को कॉज करने वाला जो फैक्टर है बेटा मलेरिया को वो प्लाज्मोडियम, ये है यहां पर।
अमीबियासिस, अमीबियासिस की अगर हम बात करें तो बेटा अमीबियासिस को कॉज करने वाला जो है ये रहा एंटअमीबा हिस्टोलाइटिका, ये है इसके अंदर। एस्केरियासिस की बात करें तो एस्केरियासिस ये तो नाम से मिला लोगे आप, एस्केरियासिस कोज करने वाला एस्केरिस है। एलिफेंटियासिस जिसको हिंदी वाले हाथी पांव रोग भी बोलते हैं, एलिफेंटियासिस बच्चों हम ये कहेंगे इसको फाइलेरियासिस भी बोलते हो, वुचेरेरियासिस भी बोलते हो। तो ये जो है अगर हम बात करें एलिफेंटियासिस, वुचेरेरियासिस, फाइलेरियासिस, ये कोच करेगा। बच्चों अगर हम बात करें रिंग वॉर्म्स की बात करें, दाद खाज खुजली, तो वो रिंग वॉर्म्स जो होती है वो किसकी वजह से, बहुत सारे जो है फंगाई होते हैं बेटा अलग अलग ग्रुप के, माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटोन, एपिडर्मेटोफाइटोन। तो इस तरह से जो है आप इसके मैच दी कॉलम में जो है वो आंसर जो है वो आप निकालेंगे बेटा। और इसमें आंसर जो है वो निकाल के देख लो आप, फर्स्ट के अंदर जो है वो सी है, मैच कराओ तो भाई फर्स्ट के अंदर सी जो है वो फर्स्ट के अंदर जो है वो सी जा रहा है, तो सी जो है दो में ये जा रहा है। अब उसके अंदर जो है अगर न्यूमोनिया के अंदर सेकंड के अंदर जो है वो क्या जा रहा है, एफ जो है वो जा रहा है, तो ये लीजिए सेकंड के अंदर जो है एफ जा रहा है ये, तो मेरे ख्याल से फर्स्ट वाला ही हो जाएगा। एक और मिलाकर देख लेते हैं, थर्ड के अंदर कॉमन कोल्ड के अंदर राइनो वायरस ई जा रहा है, थर्ड के अंदर ई जा रहा है, तो मेरे ख्याल से फर्स्ट ऑप्शन इसमें चला जाएगा, ये क्लियर होगा बेटा। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें बेटा जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है आपसे, और वो पूछा गया है भाई किससे, JGA, juxta glomerular apparatus is formed by, कि भाई जेजीए किसका बना होता है। बेटा यहां पर एक चीज, एक मेरा मैसेज मैं आपको पहुंचा दूं कि मैंने इसको जो है यहां पर जो है कभी-कभी ऐसा होता है बेटा कि कितनी जो है वो कोशिशें हम करें, लेकिन कितनी कोशिशों में कुछ चीजें जो है वो फिर भी माइनर चीजें ऐसी रह जाती। जैसे मैं आपको बताऊं कि पार्ट ऑफ डीसीटी, मैंने ये जो है मेरे उसके अंदर जब पेपर बनाया तो इसको किया पार्ट ऑफ डीसीटी, ये लीजिए, प्लस मैंने इसको जो है लिखा पार्ट ऑफ जो है पार्ट ऑफ एफरेंट आर्ट्रियोल, ये ऑप्शन मैंने थर्ड ऑप्शन, बट बेटा उसको मैं प्रिंटिंग जो है ये बोथ वन एंड टू वाले देने ही नहीं है ये क्वेश्चन, बोथ वन, ये बोथ वन एंड टू वाले जो है क्वेश्चंस आपके जो है आते नहीं है, इस तरह के सेटिंग के क्वेश्चन आते नहीं है बेटा, है ना, all of the above, none of the above, ये इस तरह के क्वेश्चन आते नहीं है बेटा। तो इस वजह से जो है ये यहाँ पर मैंने किया था, बट वो प्रिंटिंग में हो नहीं पाया उस समय। तो मैं आपको बता रहा हूं कि इसके अंदर जो है बेटा पार्ट ऑफ डीसीटी और पार्ट ऑफ एफरेंट आर्ट्रियोल, ये दोनों मिलकर जो है वो जेजीए बनाते हैं, जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये कह रही है आपकी संजीवनी, आपकी एनसीईआरटी कह रही है। हाँ, मैं ये जरूर कह रहा हूं कि ये जो है बोथ वाले, बोथ वन टू वाले none of these, all of these, ये सब फॉर्मेट नहीं रखा मैंने, फिर भी एक एक्सेप्शनली रह गया है बेटा जी, है ना। मेरा जो है उसमें, मेरे उसमें तो हो रहा है पेपर में, बट फिर भी ये यहाँ पर जो है प्रिंटिंग की वजह से जैसे भी समझो रह गया है। तो थर्ड ऑप्शन को आप बर्थ बोथ वन टू मानो या part of DCT part of efferent arteriole मानो, तो थर्ड ऑप्शन इसमें चला जाएगा। मेरे ख्याल से मैं क्या कहना चाह रहा हूं आपको अंडरस्टैंडिंग हो गया होगा बेटा। अगर आप पूछोगे सीधे सीधे हमें तो सर इसका आंसर बताओ, तो जेजीए किसके द्वारा निर्मित होता है भाई? डीसीटी के भाग और अभिवाही धमनी के भाग दोनों के द्वारा, मतलब इसमें आंसर चला जाएगा थर्ड। तो ये जो है कहानी है बेटा जी। चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं बेटा। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा? हार्डी विनबर्ग सिद्धांत को बाधित करने वाले कारक, the factor which disturb the Hardy Weinberg principle. बेटा Hardy Weinberg principle, Hardy Weinberg principle जो है आपको पता है कि भाई हार्डी विनबर्ग साहब क्या कहते हैं कि मेरी कुछ शर्तें हैं, उन शर्तों को आप क्या करो फुलफिल कर दो, और मेरी शर्तों को फुलफिल कर दो तो जनरेशन टू जनरेशन पॉपुलेशन की gene allele frequency remain same, same रहेगी। एक जनरेशन उसका जो पॉपुलेशन है, अगला जनरेशन उसका जो पॉपुलेशन है, उसमें जीन एलील फ्रीक्वेंसी एक जैसी रहेगी, सेम रहेगी, अगर मेरी शर्तों को फुलफिल कर दो। हमने कहा शर्तें बताओ आपकी, तो उन्होंने शर्तें बताई कि वहां पर जो है जीन म्यूटेशन नहीं होना चाहिए, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नहीं होना चाहिए, जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं होना चाहिए, नहीं तो मेरी शर्तें फुलफिल नहीं होंगी। तो उनकी शर्तें फुलफिल होने के लिए तीन चीजें ये तो नहीं होनी चाहिए। हाँ, उन्होंने कहा एक काम जरूर हो सकता है, और वो काम हो सकता है कि रैंडम रैंडम मेटिंग। हमने कहा अच्छा ऐसा रैंडम मेटिंग कि हाँ किसी का भी किसी से मेटिंग, रैंडम मेटिंग ही हो सकता है। तो बेटा ये डिस्टर्ब नहीं करेगा इनकी जो है हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल को, ये डिस्टर्ब नहीं करेगा रैंडम मेटिंग। यहां पर जो डिस्टर्ब करेगा वो डिस्टर्ब करेंगे gene mutation, genetic recombination, genetic drift. तो आपको आपको पता लग गया होगा वन टू थ्री आंसर जो चला जाएगा वो चला जाएगा वन टू एंड थर्ड। और इक्वेशन भी आप जानते हो P square plus two P Q plus Q square equals to one. इसमें कहा गया है कि भाई कांस्टेंट बनी रहेगी, population to population gene allele frequency constant बनी रहेगी, मेरी शर्तों को फुलफिल कर दो। तो हम ये कहा कि कौन सी ऐसी शर्तें हैं जिनको हम फुलफिल करें, तो उन्होंने कहा ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए, मतलब ये फैक्टर डिस्टर्ब करते हैं इस इक्वेशन को, तो ये फैक्टर जो है डिस्टर्ब करते हैं। तो हम ये कहेंगे the factor which disturb the Hardy Weinberg principle, first second and third, ये डिस्टर्ब करते हैं, रैंडम मेटिंग डिस्टर्ब नहीं करता। वो कहते हैं रैंडम मेटिंग हो, होनी चाहिए। तो बेटा क्लास में इसको बहुत डिटेल में हम जानते हैं, आपको पता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से समझते हैं। अभी तो जो इसका सॉल्यूशन है वो ये है कि बेटा इसमें आंसर जो चला जाएगा वो चला जाएगा कि हार्डी विनबर्ग सिद्धांत को बाधित करने वाले कारक जो होते हैं वो कारक ये वाले होते हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड।
चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमें कहता है कि प्रिमिटिव रिलेटिव्स ऑफ एनिमल। देखो बेटा एनिमल नहीं का बोला गया है, रिलेटिव बोला गया है कि प्रिमिटिव, और वो भी बहुत पुराना, बाबा आदम के जमाने का। तो प्रिमिटिव रिलेटिव ऑफ एनिमल होना चाहिए, ठीक है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें होना चाहिए, ठीक है। इंट्रासेलुलर डाइजेशन होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है किसके लिए ट्रू है भाई? ये अमीबा के लिए ट्रू है। आप कहोगे सर हाइड्रा, हाइड्रा में इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रासेलुलर दोनों तरह के डाइजेशन होते हैं। बच्चों अगर हम बात करें कि जो है आप कहोगे स्पॉन्ज है ना, जेलीफिश, बेटा ये सब जो है प्रिमिटिव, ये अगर हम बात करें आप कहोगे स्पॉन्ज, तो स्पॉन्ज जो है प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर एनिमल है, ना कि primitive relatives of animal. Primitive multicellular, पहला मल्टीसेलुलर एनिमल है, बट मल्टीसेलुलर एनिमल आने से पहले भी उसके कोई प्रिमिटिव रिलेटिव्स हुए, और वो कौन हुए? प्रोटिस्टा। और प्रोटिस्टा में आता है आपका अमीबा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये सब बातें बेटा आपकी संजीवनी कहती है, आपकी एनसीईआरटी सिखाती है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन लेते हैं कि स्तनियों का विकास किससे हुआ। तो स्तनियों का मैमल्स जो है वो डेवलप हुए किससे? दो कैटेगरीज, रेप्टाइल से बेटा दो कैटेगरी बनी थी, सरीसृपों से दो कैटेगरी बनी थी, एक तो सॉरोप्सिड और एक सिनेप्सिड। जो सॉरोप्सिड हुए इससे तो और भी रेप्टाइल्स और बर्ड्स जो है वो डेवलप हुए, हम ये कहेंगे वो डेवलप हुए थे। सिनेप्सिड जो है, सिनेप्सिड से जो है मैमल्स जो है वो डेवलप हुए। तो ये कहानी है बेटा। अगर हम बात करें कि भाई सॉरोप्सिड से तो, सॉरोप्सिड से तो और भी रेप्टाइल्स और बर्ड्स जो है वो डेवलप हुए थे, है ना बेटा। एम्फीबिया तो बहुत पीछे निकल गया। अगर हम बात करें फिशेज के बाद फिशेज आएंगी, फिर उसके बाद एम्फीबिया आएगा, एम्फीबिया के बाद अगर हम बात करें कि रेप्टाइल्स आएंगे, रेप्टाइल्स में दो कैटेगरी आएगी, सिनेप्सिड और सॉरोप्सिड आएगी। हम ये कहेंगे सॉरोप्सिड आएगी और सिनेप्सिड आएगी। बेटा हम ये कहेंगे सॉरोप्सिड से और भी रेप्टाइल्स और बर्ड्स बनेंगे, और यहाँ पर जो सिनेप्सिड होगा वो सिनेप्टिड से मैमल्स जो हैं वो डेवलप होंगे। तो ये कहानी पढ़ते हैं बेटा, बहुत रफली बता दिया मैंने, तो आपको सॉल्यूशन है, आपको समझ में आ गया होगा। क्लास में हम बहुत डिटेल से आपको बताते हैं, ये जानते हो आप। तो सिंपल सी बात है कि बेटा यहाँ पर जो है सॉरोप्सिड जाएगा या सिनेप्सिड जाएगा, हम ये कहेंगे यहाँ पर जो रेप्टाइल्स की सिनेप्सिड कैटेगरी है उससे मैमल्स डेवलप हुए, तो यहाँ पर आंसर जाएगा सिनेप्सिड। ये आंसर चला जाएगा कि स्तनियों का विकास सिनेप्सिड से हुआ। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा, which of the following are excitable cell. भाई किसको लिखा है एनसीईआरटी ने एक्साइटेबल सेल? नर्व सेल को लिखा है, न्यूरॉन्स को लिखा है, मसल सेल्स को लिखा है। तो न्यूरल सेल और मसल सेल ये होती है एक्साइटेबल सेल। और ये मैं नहीं कहता हूँ, वैष्णव सर नहीं कह रहे, ये कह रही है आपकी एनसीईआरटी, ध्यान रखिएगा। एनसीईआरटी ने कह दिया, बस लिख लो उसको अगर आपको बढ़िया रैंक से सेलेक्ट हो जाना तो। बेटा अगला क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर जो है वो कहानी क्या बन रही है? नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर कहानी है कि ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए उत्तरदायी होता है, रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्राफ्ट रिजेक्शन, कि ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन हुआ, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में जैसे फॉर एग्जांपल किडनी ट्रांसप्लांटेशन हुआ, और हमारी जो बॉडी है वो सेल्फ एंड नॉन सेल्फ को पहचानती है, वो कहती है नहीं नहीं ये बॉडी ऑर्गन मेरा नहीं है। तो फिर हम क्या करते हैं कि इम्यूनोसप्रेसेंट जो है, इम्यूनिटी, इम्यून सप्रेसिव जो है ड्रग्स दी जाती है उस पेशेंट को, और वो समझाती है इम्यून सिस्टम को, मान जाओ मान जाओ, एक्सेप्ट कर लो इस ऑर्गन को। बट नहीं, कभी-कभी वो ऑर्गन फिर भी फेल हो जाता है। पेशेंट होल लाइफ जो है इम्यूनोसप्रेसिव सप्रेसिव जो है वो ड्रग्स ले रहा है, फिर भी क्या हुआ, ग्राफ्ट रिजेक्शन हो गया। और ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो होती है वो cell mediate immunity, T lymphocyte उसे जो है बनाती है, और टी लिम्फोसाइट जिसे बनाती है वो है सेल मीडिएट इम्यूनिटी सीएमआई, वो रिस्पॉन्सिबल होती है ग्राफ्ट रिजेक्शन की। और ये आपकी कह रही है कौन, कौन कह रही है बेटा, पूरा पेपर किस बेस पे है, वैष्णव सर ने किस बेस पे पेपर बताया है, वो पेपर बनाया है total single word single line NCERT based. इसी तरह के क्वेश्चन मिलने चाहिए बेटा। हमारे एग्जाम में क्या आ रहा है प्रेजेंटली, क्या आती है एग्जाम में एनसीईआरटी, तो ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों, बच्चों 122, 122, 122 क्वेश्चन क्या कह रहा है अभी, which of the following is incorrect. Incorrect निकालना है अपन को, तो इनकरेक्ट निकालना है तो पेप्सिनोजन उसको एचसीएल जो है वो पेप्सिन में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, और पीएच जो है वो कितना कर देता है, बहुत ज्यादा एसिडिक 1.8 कर देता है, ठीक है भाई, ये तो, ये तो सही हो गया इसका, ये तो करेक्ट है, इनकरेक्ट नहीं है। ट्रिप्सिनोजन, ट्रिप्सिनोजन जो है इनएक्टिव है उसको एक्टिवेट कर देता है। ट्रिप्सिन में कौन, हम ये कहेंगे जो है एपिथेलियम, म्यूकोसल एपिथेलियम का एंटरोकाइनेज, और ये किस पीएच पे काम होता है, ये पीएच काम पे काम होता है 7.8 इंटेस्टाइन में। अगर हम बात करें ड्यूोडेनम के अंदर ये पीएच जो है 7.8, ये स्टमक के अंदर तो एचसीएल की वजह से होता है 1.8 और ड्यूोडेनम में जो है वो 7.8, तो ये भी सही है भाई। काइमोट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन को ये जो ट्रिप्सिन बना है, ये ट्रिप्सिन काइमोट्रिप्सिनोजन को जैसे खो खो खेलते ना, एक खुद एक्टिवेट हो गया तो दूसरे को एक्टिवेट कर दिया, तो ट्रिप्सिन जो होता है ये काइमोट्रिप्सिनोजन को एक्टिवेट कर देगा, काइमोट्रिप्सिन में कन्वर्ट कर देगा, वहां ड्यूोडेनम में पीएच तो 7.8 होता ही है, तो ये भी सही हो गया। यहां पर जो गलत हो गया वो हो गया salivary amylase. Salivary amylase starch का डाइजेशन करता है, उसको माल्टोज में जो है वो कन्वर्ट करता है बेटा, वो सारी किससे कहानी आप पढ़ते हो। और आपको ये भी पता है कि पीएच किस पीएच पर जो है वो काम होता है, पीएच वहां पर जो है होती है 6.8, तो यहां पर तो पीएच देखो या और भी रिएक्शन देखो तो ये रिएक्शन जो है वो हम ये कहेंगे ये रिएक्शन गलत हो जाती है। तो यहां पर गलती पूछी गई है, इनकरेक्ट पूछी गई है, तो ऑप्शन 4 चला जाएगा। मेरे ख्याल से पिक्चर क्लियर हो गई होगी आपको। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं बेटा जी। अगला क्वेश्चन की कहानी क्या है भाई, अगले क्वेश्चन की कहानी है बेटा, एक सेकंड रे बेटा, इसको मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूं, ये लीजिए, ये मैंने कर दिया। 1 2 3, क्वेश्चन नंबर 1 2 3, 1 2 3 की अगर हम बात करें, arrange the following step in sequential order. हम ये कहें क्रम से जमाना इन सब चीजों को, तो क्रम से जमाना है तो सबसे पहले क्या हुआ, Excessive loss of fluid, fluid का लॉस होता है भाई, और फ्लूइड बॉडी से जो है, अगर हम बात करें कि बॉडी से जो है वो बॉडी फ्लूइड का जो है, बॉडी फ्लूइड का लॉस हो रहा है भाई, वो किसमें जा रहा है, यूरिन में जा रहा है, यूरिन का वॉल्यूम बढ़ गया है, उसे आप डाईयूरेसिस के नाम से भी जानते हैं, तो डाईयूरेसिस हो रहा है। तो उससे क्या होगा, बॉडी के डाईयूरेसिस को, इस चीज को पता, उससे जो है बॉडी फ्लूइड क्या होगा, बॉडी के अंदर फ्लूइड कम हो जाएगा ना, और बॉडी में फ्लूइड कम हो जाए, ब्लड का कोई जो है, अगर हम बात करें कि ब्लड वॉल्यूम में चेंजेस आ जाए, बॉडी फ्लूइड कम हो जाए, ब्लड में मतलब बॉडी फ्लूइड में कोई चेंजेज हो, ब्लड वॉल्यूम में कोई चेंजेज हो, आयोनिक चेंजेज हो, ये सब चीजों को पकड़ते हैं ऑस्मोरिसेप्टर। तो इन सब चीजों को अगर ऑस्मोरिसेप्टर पकड़ते हैं तो हम ये कहेंगे कि सबसे पहला तो एक्सेसिव लॉस ऑफ फ्लूइड हो रहा है, उसको पकड़ रहे हैं, फिर कौन, उसको ऑस्मोरिसेप्टर पकड़ रहे हैं। ऑस्मोरिसेप्टर जो है इस चीज को कि बॉडी फ्लूइड कम हो गया है, इसको ऑस्मोरिसेप्टर ने पकड़ा और कहां भेजा, उसको भेजा हाइपोथैलेमस के पास, और हाइपोथैलेमस से जुड़ी होती है पिट्यूटरी ग्लैंड। बेटा हाइपोथैलेमस जो है वो क्या करेगा कि एडीएच का फॉर्मेशन करेगा और वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी को कहेगा कि लो पोस्टीरियर पिट्यूटरी इस एडीएच का सिक्रीशन करो, और एडीएच अगर सिक्रीट होगा तो एडीएच सिक्रीट होगा तो वो एडीएच जो है वैसोप्रेसिन भी बोलते हो, वो रिलीज होगा। तो ये लीजिए हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट होगा, एडीएच वैसोप्रेसिन जो है वो रिलीज होगा। हम ये कहेंगे बेटा कि एडीएच क्या करवाता है कि एडीएच जो होता है वो डीसीटी से, जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होती है नेफ्रॉन की, उस डीसीटी से एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, वाटर का एब्जॉर्प्शन करवाता है, और वाटर का एब्जॉर्प्शन कराता है तो ये दीजिए वाटर का रीएब्जॉर्प्शन हो जाएगा डीसीटी से। उससे क्या होगा कि धीरे धीरे जो बॉडी फ्लूइड कम हुआ था वो बॉडी फ्लूइड बढ़ने लगेगा, बीएफ बॉडी फ्लूइड जो है बढ़ने लगेगा, और बॉडी फ्लूइड बढ़ने लगेगा तो डायूरेसिस की कंडीशन खत्म, यूरिन का जो वॉल्यूम है वो जो ज्यादा हो गया था वो कंडीशन खत्म। बेटा हम ये कहेंगे बॉडी फ्लूइड धीरे धीरे बढ़ने लग गया और बॉडी फ्लूइड धीरे धीरे बढ़ने लग गया, फिर इस बात को पकड़ा किसने, ऑस्मोरिसेप्टर ने पकड़ा, और ऑस्मोरिसेप्टर ने पकड़ के क्या किया, या तो हाइपोथैलेमस को नेगेटिव फीडबैक भेजा या फिर स्विच ऑफ हो गए ऑस्मोरिसेप्टर, कहा कि भाई अब एडीएच का सिक्रेशन मत करो, अब जरूरत नहीं है एडीएच के सिक्रेशन की, तो लास्ट में ये चला जाएगा। तो बेटा अगर हम बात करें कि ये सारे सीक्वेंस में है यहाँ पर, और ये सारी लाइनें जो है आपकी संजीवनी आपको सिखा रही है, आपकी संजीवनी ने लाइन टू लाइन ये सब चीजें लिखी हुई है। थोड़ा जल्दी बताया, सॉल्यूशन है मेरे प्यारे बच्चों, क्लास में तो हम डिटेल में डेप्थ में पढ़ते ही हैं, सॉल्यूशन है जल्दी से मैंने बता दिया है। कोई भी बात हो डाउट में आप मिल सकते हैं, वैष्णव सर से डाउट में अच्छे से एक एक चीज बैठ के पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा। बेटा जी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, मछली जो मच्छर के लार्वा को खाती है। बेटा सीधी सी बात है और ये इंपॉर्टेंट भी है कि fishes that feed on mosquito larva, तो वो होती है गैम्बूजिया फिश। सीधा सीधा आंसर है कि कौन सी फिश है जो मॉस्किटो के लार्वा को खा जाती है, वो होती है बेटा गैम्बूजिया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बेटा जी, उस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन के अंदर जो है सबसे कम जो होती है ना बेटा, वो सबसे कम कौन होती है भाई? बेसोफिल सबसे कम होती है। अगर हम बात करें इओसिनोफिल्स, इओसिनोफिल्स जो है वो दो से तीन परसेंट होती है, तो बची मोनोसाइट, मोनोसाइट जो है वो छह से आठ परसेंट होती है। तो बेटा ए के अंदर तो जो है वो क्या चला जाएगा रे बेटा, दो चला जाएगा, ए के अंदर दो चला जाएगा। बी के अंदर अगर हम बात करें, बी के अंदर तीन चला जाएगा, तीन चला जाएगा। और सी के अंदर अगर हम बात करें तो वो क्या चला जाएगा, पहला चला जाएगा। तो मेरे ख्याल से इसमें जो है कौन सा ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन जो है वो सही हो जाता है बेटा, और एनसीईआरटी की लाइनें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा, अगला question, which statement is incorrect. Incorrect statement निकालना है बेटा अपन को, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट अगर निकालना है तो देखो बेटा, neural signal from pneumotaxic centre can reduce the duration of inspiration. बिल्कुल न्यूमोटैक्सिस सेंटर, एनसीईआरटी लिखती है कि न्यूमोटैक्सिस सेंटर के अंदर जो है वो क्या होता है, न्यूमोटैक्सिस सेंटर कहां पर होता है, पोन्स के अंदर होता है। और न्यूमोटैक्सिस सेंटर अगर पोन्स के अंदर होता है तो उसका काम क्या होता है कि इंस्पायरेशन ड्यूरेशन को कम करके और ब्रीदिंग रेट को चेंज करना। तो बेटा ये तो सही हो जाएगा इसमें, अपन को तो इनकरेक्ट देखना है। देखो अगर हम ये कहें कि the role of oxygen in the regulation of respiratory rhythm is quite insignificant. बच्चों अगर हम बात करें कि जो है मेन जो है रेस्पिरेटरी रिदम में मेन जो रोल होता है वो PCO2 का होता है। तो मेन रोल जो होता है PCO2 का, अगर ब्रीदिंग रेट बढ़ जाए तो सीधा सीधा आंसर ब्रीदिंग रेट बढ़ने का मेन जो कारण निकल के आता है वो PCO2 वगैरह। ऑक्सीजन का ज्यादा इतना, ऑक्सीजन का कोई खास रोल नहीं होता, नेग्लिजिबल। तो अगर हम बात करेंगे कि ये जो है बिल्कुल सही है बेटा, ये भी सही है, यहां पर इनकरेक्ट देखना अपन को तो है ना, ये भी एनसीईआरटी की लाइन है। The secretion of, फिर next, the secretion of brush border cells of the mucosa along with the secretion of the goblet cell. बेटा सीधी सी बात है, आपकी एनसीईआरटी कहती है जो है किसके अंदर, कौन सा चैप्टर के अंदर, ये कहती है डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर कि ब्रश बॉर्डर सेल्स हैं उनका सिक्रेशन, म्यूकोसा की जो है ब्रश बॉर्डर सेल, म्यूकोसा जो लेयर होती है उसकी brush border innermost layer, innermost जो है वो कवरिंग होती है एलिमेंट्री कैनाल के अंदर, इनरमोस्ट कवरिंग जो होती है बेटा, ल्यूमेन की जो कवरिंग होती है वो ब्रश बॉर्डर जो है सेल्स, म्यूकोसा की ब्रश बॉर्डर सेल्स होती हैं, इनका सिक्रेशन मिला दीजिए। उसके अलावा गॉबलेट सेल्स का जो है वो सिक्रेशन मिला दीजिए और उसको मिलाकर आप कहते हो इंटेस्टाइनल जूस, सक्कस इंटेरिकस। ये ऐसी की ऐसी एनसीईआरटी ने लाइनें लिखी हुई है कि दोनों के ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम उनका सिक्रेशन है ना, म्यूकोसा जो इनरमोस्ट लेयर है उसकी ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम उनका सिक्रेशन, और किसका सिक्रेशन, और जो है गॉबलेट सेल्स का जो है वो सिक्रेशन। तो ये जो है म्यूकस कोशिकाओं का जो है वो सिक्रेशन, तो ये जो है चषक कोशिकाओं का सिक्रेशन, तो वो सब मिला दीजिए, आत्रीय रस कहोगे, इंटेस्टाइनल जूस, सक्कस एंटेरिकस कहोगे। तो ये जो है कहानी ये भी सही है बेटा। अगला है क्या, atrial systole increase the flow of blood Into the ventricle by about 50%। 50% नहीं, अगर हम बात करें कि जो है 30% जो है वो बढ़ा देता है, तो ये लीजिए जो है 30% फ्लो को बढ़ा देता है, तो ये गलत हो गया बेटा। और ये गलत होते ही ऑप्शन जो चला गया वो फोर्थ ऑप्शन चला गया। सारे ऑप्शन सही है, इनकरेक्ट देखना है, इनकरेक्ट देखना है तो हम ये कहेंगे फोर्थ यहां पर जाएगा। क्यों? एट्रियल सिस्टोल से वेंट्रिकुलर में जो ब्लड जाता है वो जो धक्का लगा उस समय वो जो ब्लड का जो फ्लो है वो 30% बढ़ जाता है। मैं नहीं कह रहा हूँ, आपकी एनसीईआरटी कह रही है मेरे प्यारे बच्चों, तो एनसीईआरटी की बात तो मानो यार, है ना। चलो तो समझ में आ गया होगा, अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोवेंट्रिकुलस फाउंड इन। प्रोवेंट्रिकुलस जो है वो कहाँ मिलते हैं बेटा? प्रोवेंट्रिकुलस जो है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना को आप कॉकरोच बोलते हैं, और कॉकरोच के अंदर जो है प्रोवेंट्रिकुलस मिलेगा। सीधा सीधा आसान क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड। नेक्स्ट बेटा अगर हम बात करें किसकी, हम बात करें इसमें कि भाई अगला क्वेश्चन क्या है, लिंग पृथक नहीं होते हैं, सेक्सेज आर नॉट सेपरेट, एक तो ये शर्त है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो, फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो, हाई रीजनरेशन कैपेबिलिटी हो, तो उच्च पुनरुद्भवन की क्षमता हो, प्लान करते हैं एक मेंबर प्लानेरिया। इंटरनल फर्टिलाइजेशन उसमें होता है, बिल्कुल सही है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होते हैं, और उनमें सेक्सेज सेपरेट नहीं होते हैं, सेक्सेज आर सेपरेट। ये कहानी शुरू होती है एस्केलमंथीज से, तो प्लेटी हेलमंथीज में तो होगी नहीं वो कहानी शुरू, तो सारे प्लेटी हेलमंथीज में के हैं ये सारे की जो सारी चीजें प्लेटी हेलमंथीज के लिए, और प्लेटी हेलमंथीज का मेंबर है प्लानेरिया यहाँ पर। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा बेटा। आगे जो है वो कहानी क्या है रे बेटा, आगे कहानी है one two nine, question number one two nine. Select the incorrect statement. Incorrect निकालना बेटा अपन को, और इनकरेक्ट अगर निकालना है तो यूस्टेशियन ट्यूब जो होती है वो क्या करती है कि एक तरफ तो मिडिल ईयर और एक तरफ फेरिक्स, इनको कनेक्ट करती है, ठीक है, ये सही है। The Eustachian tube help in equalizing the pressure of either side of ear drum. Ear drum जो होता है, टिम्पेनिक जो मेम्ब्रेन होती है उसके दोनों तरफ एयर प्रेशर मेंटेन करती है यूस्टेशियन ट्यूब, सही है। Oval window is a part of cochlea. Oval window जो होता है वो ओवल विंडो कोक्लिया का ही पार्ट होता है, बिल्कुल उसी का जो है उसी से रिलेटेड स्ट्रक्चर है ओवल विंडो, ये भी सही हो जाता है। The ear ossicles, ear ossicles होती है छोटी छोटी बोन्स, मिस मेलियस इनकस स्टेपीज। तो अगर हम बात करें वो जो ईयर ऑसिकल्स होती है वो क्या करती है कि वो साउंड वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी ऐसे किट किट चिट पिट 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 करेंगे तो साउंड वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएंगे ना बेटा, तो ट्रांसमिशन फ्रीक्वेंसी को जो है वो बढ़ाएंगी, बढ़ाएंगी, साउंड वेव्स को बढ़ाएंगी। और यहां पर जो है डिक्रीज लिखा हुआ है इसलिए ये गलत हो जाता है। तो यहां पर गलती ढूंढना अपन को, इनकरेक्ट ढूंढना है, ये लीजिए फोर चला जाएगा। कहानी क्लियर है बेटा, फास्ट बता रहा हूं मैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि क्लास में हम पढ़ते हैं डिटेल में, और अभी तो वैसे भी एग्जाम बिल्कुल नजदीक, बिल्कुल है ना, देना ही है। तो बेटा हम ये कहेंगे कि जल्दी से सॉल्यूशन को जहां पर नहीं आए सॉल्यूशन को देखो फास्ट स्पीड से और आगे बढ़ जाओ। सारी लाइनें एनसीईआरटी की है, समझ में आ गया होगा आपको।
ये कहानी है। ईयर ऑसिकल्स इंक्रीज करती है, डिक्रीज नहीं करती है। यहां लिखा हुआ है कि decrease the efficiency of transmission of sound waves to the inner ear, जबकि इंक्रीज करती है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन बायोमोलिक्यूल से है। दिए गए संरचनात्मक सूत्र को पहचानिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। Identify the given structure formula and select the correct option. तो बेटा ये जो आप एनसीईआरटी में देखते हो कि ये जो है किसका है भाई, ये जो है अगर हम बात करें कि ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर है किसका, प्यूरिन का, और ये स्ट्रक्चर जो है वो किसका है, पायरामिडीन का। तो ये प्यूरिन हो गया, ये पायरामिडीन हो गया, और आंसर इसमें चला जाता है फोर्थ। तो ध्यान रखिएगा बेटा, स्ट्रक्चर याद कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी। अगला क्वेश्चन है transfer of amino group from one amino acid to the keto group of keto acid is catalysed by. तो इसके अंदर सीधा सीधा आंसर चला जाता है बेटा ट्रांसएमिनेज। ये जो एंजाइम है ये ये काम करेगा। तो ध्यान रखिएगा इसके अंदर जो अंदर आंसर जाता है वो जाता है ट्रांसएमिनेज। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा बायोटेक्नोलॉजी से है। Insertional inactivation is related to. बेटा इंसर्शनल जो इनएक्टिवेशन है, इनएक्टिव करके जो है और सिलेक्शन करना, हम ये कहेंगे एक को इनएक्टिव करके दूसरे को, तो सिलेक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट्स, रिकॉम्बिनेंट्स का जो है सिलेक्शन किया जाता है इस टेक्निक से। तो ये जो है बायोटेक्नोलॉजी का बहुत आसान क्वेश्चन हो जाता है बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम, अगला क्वेश्चन लेते हैं, what is true for plasmid. बेटा प्लाज्मिड के लिए क्या सही है? हमें पता है कि प्लाज्मिड क्या करते हैं कि वाइडली जो है इसका यूज करते हैं किसके लिए, जीन ट्रांसफर के लिए। तो अगर हम बात करें कि प्लाज्मिड जो है, प्लाज्मिड जो है वो जीन स्थानांतरण के लिए प्रयुक्त किया जाता है। मेन चीज है बेटा, ध्यान दीजिएगा, याद कीजिए बेटा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा ही आसान है। द फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ, पहली ट्रांसजेनिक काउ जो प्रोड्यूस कर, जो, अ, पहली ट्रांसजेनिक जो काउ हुई बेटा वो कौन सी, रोजी। और हम ये कहेंगे कि ये जो है जो प्रोड्यूस करती थी वो जो मिल्क था वो किससे इनरिच था, वो अल्फा जो है, अगर हम बात करें कि लैक्टोएल्बुमिन, अल्फा लैक्टोएल्बुमिन से जो है वो रिच था। तो ये जो है कहानी है बेटा यहाँ पर, बड़ा ही आसान जो है क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा। A bioreactor contain 100 to 1000 liters of culture medium. It provides optimum growth conditions. तो बेटा ऑप्टिमम ग्रोथ कंडीशन के लिए तो बहुत सारी अलग-अलग चीजें जो है रिक्वायर्ड होती हैं, टेम्परेचर, पीएच, चीजों का ध्यान रखा जाता है। तो फिर हम ये कहेंगे कि भाई मोर देन वन ऑप्शन जो है हो जाएंगे यहाँ पर, तो एक से अधिक विकल्प हो जाएंगे बेटा, ये कहानी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं match the match the following.
आपको जो है मिलान करना है बेटा, और मिलान करना है तो आप देखो पाइला, पाइला किसको बोलते हैं, हम ये कहेंगे एप्पल स्नेल, एप्पल स्नेल को पाइला बोलते हैं, ये मिल गया साहब इससे। हम ये कहें पिंकटेडा, पिंकटेडा जो होता है वो पर्ल ओएस्टर होता है, तो पिंकटेडा जो है वो पर्ल ओएस्टर इससे ये मिल जाएगा। सेपिया कटल फिश, सेपिया जो है इसको आप कटल फिश बोलते हो। एप्लेसिया, एप्लेसिया जो है अगर हम बात करें कि एप्लेसिया जो होता है वो उस एप्लेसिया को आप बोलते हो सी हेयर, तो सी हेयर जो है बोलते हो आप, ये लीजिए इससे मैच करा देंगे। डेंटेलियम को टस्क शेल बोलते हो बेटा जी, तो डेंटेलियम टस्क शेल हो जाएगा। कीटोप्लूरा काइटन बोलते हो आप, कीटोप्लूरा को आप काइटन बोलते हो, तो ये लीजिए इससे जो है काइटन को मैच करा दीजिए। लोलिगो को आप स्क्विड बोलते हो, तो लोलिगो जो है वो स्क्विड हो जाएगा बेटा जी, ये लोलिगो स्क्विड। और ऑक्टोपस, ऑक्टोपस को आप डेविल फिश बोलते हो, ऑक्टोपस को आप डेविल फिश, ऑक्टोपस को आप बोलते हो डेविल फिश, तो ये जो है इससे मैच हो जाएगा। और मेरे ख्याल से अगर आप मैच करवाएंगे इसके अंदर तो ये लीजिए जो ए है पाइला है वो पाइला एप्पल स्नेल एच, तो ए से जो है वो एच, बी जो होता है, बी जो है वो पिंकटेडा आप जो है पर्ल ओएस्टर बोलते हो भाई, पिंकटेडा जो है वो पर्ल ओएस्टर ये रहा, पिंकटेडा पर्ल सी, बी और सी, ये लीजिए बी और सी, तो मेरे ख्याल से ये ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। तो ये कहानी है बेटा, आपको जो इसके जिसके जो नाम है, जो साइंटिफिक नेम है एनिमल के, वो ट्रिक से याद करने होते हैं और रिफ्लेक्स से चीजों को निकालना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है। और फिल इन द ब्लैंक में अगर हम बात करें कि progesterone play major role in the maintenance of, भाई प्रेगनेंसी का मेंटेनेंस करता है प्रोजेस्ट्रॉन, देख चुके हैं हम कितनी बार, एनसीईआरटी की लाइन है, सब कुछ याद हो चुका है हमें। हम ये कहेंगे कि भाई जो है क्या करेगा ये, मेमोरी ग्लैंड के डेवलपमेंट में भी काम करेगा, तो मेमोरी ग्लैंड डेवलपमेंट आ जाएगा यहाँ पे, है ना, मेमोरी ग्लैंड का डेवलपमेंट कराएगा, उनमें एल्वोलाई का जो है वो फॉर्मेशन सेक लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, उनमें मिल्क बढ़ जाएगा, फिर मिल्क बाहर मिल्क सिक्रेशन भी होगा, वो भी कराता है। बच्चों हम ये कहेंगे लैक्टेशन, लैक्टेशन, लैक्टेशन जो है वो भी कराएगा ये, तो हम ये कहेंगे प्रोजेस्ट्रॉन जो होता है वो लैक्टेशन भी करवा रहा है। और बेटा ये मैं नहीं कह रहा हूं ना मेरे प्यारे बच्चों, ये कौन कह रही है, आपकी संजीवनी, आपकी एनसीईआरटी कह रही है बेटा। जहां एनसीईआरटी आ जाए उसको बिल्कुल सही मानिएगा, ध्यान रखिएगा। तो ये कहानी है। प्रोजेस्ट्रॉन के लिए एनसीईआरटी ने एक जगह मिल्क सिक्रेशन भी लिखा हुआ है, मान लीजिए, एक जगह यहां पर जो है लैक्टेशन लिखा हुआ है, मान लीजिए। तो बेटा स्टेटमेंट के अंदर अगर ये सब चीजें आती है तो एनसीईआरटी Best चीजें हैं, इनको आपको मानना ही पड़ेगा। यहां पर पार्चुरेशन नहीं होगा, पार्चुरेशन का मेन हार्मोन कौन सा होता है भाई, ऑक्सीटोसिन होता है। Birth canal dilation, birth canal dilation का रिलैक्सिन जो है वो होता है, जो मेनली ओवरी सिक्रेट करती है। ओवुलेशन, ओवुलेशन के लिए एलएच होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होता है। तो बेटा ये जो है ऑप्शन नहीं जाएंगे, यहां पर फर्स्ट ऑप्शन चला गया है। क्लियर है सबको? वेरी गुड बेटा, शाबाश। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है बेटा उसकी कहानी हम अगर देखें क्वेश्चन नंबर 138 की कहानी, तो क्वेश्चन नंबर 138 की कहानी है कि हिसारडल जो है वो is a new breed of sheep developed in Punjab by Bikaneri ewes and Merino rams. बेटा हम ये कहेंगे कि इन दोनों के किससे, क्रॉसिंग से, क्रॉस ब्रीडिंग से जो पंजाब में डेवलप की गई वो डेवलप की गई हिसारडल। तो सीधा सीधा एनसीईआरटी बेस इसका आंसर आ जाता है कि क्रॉसिंग जो है, क्रॉस जो है वो ब्रीडिंग जो है उसके करवाने से जो है क्रॉसिंग से ये बना। चलिए अगला क्वेश्चन हम लेते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन अगर हम लें तो क्वेश्चन नंबर 139, क्वेश्चन नंबर 139 क्या कह रहा है हमसे? क्वेश्चन नंबर 139 कह रहा है the chronic use of drug and alcohol damage. Chronic use होता है, इस्तेमाल होता ही रहता है, होता ही रहता है, खूब अल्कोहल का इस्तेमाल हो रहा है और अल्कोहल का खूब इस्तेमाल हो रहा है तो क्या डैमेज होगा बेटा? लीवर खराब हो जाएगा। अरे दोस्त बोलते हैं ना लीवर सिरोसिस, वो तो होगा ही होगा, साथ में न्यू, हम ये कहेंगे नर्वस सिस्टम को जो है, नर्वस सिस्टम जो है न्यूरॉन्स भी डैमेज होती है। तो सिर्फ लीवर कहें, सिर्फ लीवर सिरोसिस कहें या सिर्फ न्यूरॉन्स कहें तो वो गलत हो जाएगा। सिर्फ कहना मतलब ओनली कहना, ये दोनों ही होते हैं और दोनों ही होते हैं तो चला जाएगा इसमें नर्वस सिस्टम। मतलब मीन ये है बेटा कि लीवर सिरोसिस भी होगा, ये भी ऑप्शन सही है, न्यूरॉन्स भी जो है वो डैमेज होंगी, ये भी सही है, और दोनों एक ही ऑप्शन में दे रखी है फर्स्ट में, तो इसमें सबसे करेक्ट, मोर करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट। मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा भाई? अगला क्वेश्चन है हमारा 140, और क्वेश्चन नंबर 140 की अगर हम बात करें, what is correct about anamnestic response. बेटा बेटा जो सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्स होता है ना उसको एनामनेस्टिक रिस्पॉन्स बोलते हैं आप। पैथोजेंस जब आते हैं, वो पैथोजेंस आते हैं और बॉडी जब उस पर जो है रिस्पॉन्स दिखाती है, जैसे ही पहली बार में पहली बार कोई टेररिस्ट आया है उस पर बॉडी जो इफेक्ट दिखाती है उसको बोलते हैं प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स, उसकी इंटेंसिटी कम होती है। लेकिन वही सबसिक्वेंट एक्सपोजर होता है, वही पैथोजन फिर से आ जाए तो फिर उसको जो है, जो है क्या होता है उस पर, हम ये कहेंगे कि जो है उस पर जो सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स होगा उसकी इंटेंसिटी हाई होगी और उसे सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स या एनामनेस्टिक इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं। तो एनामनेस्टिक इम्यून रिस्पॉन्स हो गया बेटा सेकंड इम्यून रिस्पॉन्स जिसकी इंटेंसिटी हाई होती है। तो प्राइमरी वाला तो जाएगा नहीं, सेकेंडरी वाला चला गया है बेटा। अगर यहां पर थर्ड वाला क्यों नहीं गया है कि भाई when our body encounters a pathogen for the first time, नहीं, फर्स्ट टाइम में तो प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स होगा।
सबसीक्वेंट एनकाउंटर हुआ फिर से जो है उसी सेम पैथोजन से, ये बात तो ठीक है, लेकिन ये गलत हो गया, लो इंटेंसिटी नहीं हाई इंटेंसिटी वाला होता है, तो ये भी गलत हो जाता है। तो यहाँ पर सेकेंडरी रिस्पॉन्स है, एनामनेस्टिक रिस्पॉन्स, आपको बात समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा हम, और अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर जो है वो कौन सा है भाई, ये जेनाइटल हर्पीज वाला है 141। What is correct option about genital herpes? बेटा जेनाइटल हर्पीज एसटीडी है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, सेक्सुअली ट्रांसमिट होती है। और एसटीडी के लिए एसटीआई भी लिखते हैं, सेक्सुअल जो है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज तो आप बोलते हो, एसटीडी तो आप बोलते हो, इसे जो है अगर हम बात करें कि इन्फेक्शन, इन्फेक्शन भी बोलते हो आप, जो है sexual transmitted infection, sexual transmitted infection भी बोलते हो, तो एसटीआई भी बोलते हो, एसटीडी भी बोलते हो, आरटी इसे आरटीआई रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी बोलते हो, इसे वीडी वेनेरियल डिजीज भी बोलते हो। और ये ठीक नहीं होता है, एक बार होने के बाद ये ठीक नहीं होता है, जैसे एड्स ठीक नहीं होता है, हेपेटाइटिस बी ठीक नहीं होती है, ऐसे ये भी ठीक नहीं होता है, तो not curable भी है। तो फिर क्या करें, सारा हो जाएगा फिर ये तो, तो सारा हो जाएगा तो इसके अंदर आ जाएगी सारी बातें, ये भी, ये भी, ये भी, ये सारी बातें आ जाएगी किसमें, कि इसे जो है आप not curable STI sexual transmitted infection या एसटीडी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज भी कह सकते हो, ठीक नहीं होती है, venereal disease, RTI reproductive tract infection कह सकते हो, तो सब कुछ कह सकते हो आप। तो इसमें ऑप्शन चला जाएगा 4, जेनाइटल हर्पीज। क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा भाई, 142। बेटा 142 जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है हमसे, एचआईवी, एचआईवी जो होता है वो रेट्रोवायरस, हम ये कहेंगे कि इसका जो डायग्नोस्टिक जो टेस्ट होता है एड्स का वो होता है क्या, एलिजा। तो हम ये कहेंगे एलाइजा जो होता है इसका टेस्ट होता है, और हम ये कहेंगे कि इसमें जो है ये किसकी वजह से होता है, रेट्रोवायरस की वजह से, तो ऑप्शन चला जाएगा फोर्थ। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। अगला हम क्वेश्चन लेते हैं बेटा, और वो अगला क्वेश्चन हो जाता है कौन सा, मसल से है ये वाला question. Which statement is correct about muscles contraction? बेटा मसल्स कॉन्ट्रैक्शन जब होते हैं ना, मसल्स कॉन्ट्रैक्शन जब होते हैं तो पहला स्टेटमेंट देखते हैं कि the I band get reduce, I band reduce होता है, बिल्कुल I band छोटा बड़ा होता है, और ए बैंड जो है वो वैसा का वैसा ही रहता है, A band retain the length, वो वैसा का वैसा ही रहता है, बिल्कुल। हम ये कहेंगे कि ये जो है ये मायोसिन का जो है वो मायोसिन का जो है थिक फिलामेंट वाला कौन सा है भाई, ये वाला जो है ए बैंड है, ये तो ऐसा का ऐसा ही रहता है। और ये जो है हम ये कहेंगे ये जो है थिन फिलामेंट वाला ये I band है। ओवरलैपिंग वाला पार्ट आप जो है ए बैंड में रखोगे, ओवरलैपिंग वाला क्यों रखोगे, जो मायोसिन के साथ में एक्टिन का भी बना हुआ है वो क्यों रखोगे, क्योंकि वो और ज्यादा डार्क नजर आएगा, तो डार्क बैंड में ए बैंड में रखोगे।
बेटा हम ये कहेंगे कि जो आई बैंड है उस आई बैंड के बीच में एक लाइन होती है और उस लाइन को आप जेड लाइन बोलते हैं, है ना, इलास्टिन फाइबर होता है, वो जेड लाइन पास में होती है तो उससे क्या होगा, कॉन्ट्रेक्शन, और जेड लाइन दूर जाएगी, जेड लाइन के बीच के डिस्टेंस को आप सार्कोमियर कॉन्ट्रेक्शन यूनिट बोलते हो, तो वो पास में आएगी जेड लाइन तो कॉन्ट्रेक्शन हो जाएगा, दूर जाएँगी तो रिलैक्सेशन हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि आई बैंड छोटा बड़ा हो रहा है, ए बैंड रिमेन सेम, तो ये आई बैंड जो है वो रिड्यूस होता है, छोटा बड़ा होता है, बट ए बैंड जो है वो सेम रहता है। तो ये ऑप्शन इसमें चला जाएगा। आप कहोगे सर और दूसरे option, A band get reduce, A band जो है वो रिड्यूस होता है क्या? नहीं, ए बैंड ऐसा का ऐसा ही रहता है, गलत हो गया बेटा। The actin fibre get reduce और इसमें the myosin fibre get reduce. बेटा फाइबर में चाहे एक्टिन के हो चाहे मायोसिन के हो, कोई भी फाइबर छोटा बड़ा नहीं होता, फाइबर एज it is रहते हैं एक्टिन और मायोसिन के। हाँ, थिक फिलामेंट, थिक, थिक जो है फाइबर्स पे थिन फाइबर स्लाइड जरूर करते हैं, स्लाइड करते हैं तो आपको लगे कि ये छोटे बड़े हैं, लेकिन सब साथ में खड़े होंगे, बराबर होंगे। तो fibres as it is length में इक्वल होते हैं बेटा। तो फाइबर्स की लेंथ में तो कोई चेंजेस आता ही नहीं है। तो ये दोनों तो जो है फाइबर्स का लेंथ चाहे एक्टिन का हो, कॉन्ट्रेक्शन के अंदर एक्टिन का हो, मायोसिन का हो, स्लाइड करते हैं, उनकी लेंथ में कोई चेंजेस नहीं आता। तो ये इसमें चला जाएगा फर्स्ट। बहुत जल्दी से बता दिया है मैंने तो आपको समझ में आ गई होगी बात। चलिए आगे जो है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई हमारा, अगला क्वेश्चन है हमारा कौन सा बेटा प्यारे बच्चों, वो है जो है फिल इन द ब्लैंक वाला है। एंड्रोजन एक्ट ऑन द, किस पे काम करता है भाई एंड्रोजन? एंड्रोजन जो है वो काम करता है आपका जो है सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे काम करता है। और किसको जो है प्रभावित करता है भाई, लिबिडो को प्रेरित करता है, लिबिडो को। तो हम ये कहेंगे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर कार्य करता है लिबिडो। लिबिडो को आप सेक्स जो है नर, नर का लैंगिक व्यवहार भी बोलते हो, मेल सेक्सुअल बिहेवियर भी बोलते हो। तो मेल सेक्सुअल बिहेवियर बोलो, लिबिडो बोलो उस पर, बट ये सीएनएस पे काम करता है। तो एंड्रोजन जो है वो इस पर एक्ट करेगा। और ये मैं नहीं कह रहा हूं बेटा, एंडोक्राइनोलॉजी खोल के देख लीजिएगा, ये एनसीईआरटी में लाइन है सीधी सीधी कि androgen act on the central neural system and influence the libido और मेल सेक्सुअल बिहेवियर। ये लाइन सीधी की सीधी है। आप कहोगे सर ये ऊपर के ऑप्शन कैसे गलत हो जाते हैं? भाई मुझे बताओ मेरे प्यारे बच्चों, सर्टोली सेल है, सर्टोली सेल पर तो कौन काम करता है? एफएसएच, पिट्यूटरी हार्मोन एफएसएच, और सर्टोली सेल को कहता है अरे सर्टोली सेल सुनो, एफएसएच का एफएस, एफएसएच क्या कहेगा सर्टोली सेल को कि भाई सर्टोली सेल एक काम करो, सम फैक्टर बनाओ, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन बनाओ और एंड्रोजन को बाइंड कर लो ताकि स्पर्मियोजेनेसिस बढ़े, तो वो करवाता है। हम ये कहेंगे तो आप स्पर्मियोजेनेसिस क्या, स्पर्मेटिड से स्पर्म का बनना।
लेडिक सेल क्यों नहीं आएगा भाई यहाँ पे? लेडिक सेल जो होता है उस लेडिक सेल्स को जो है, लेडिक सेल को आप इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हो, उसको LH, pituitary hormone LH stimulate करता है और वो स्टिमुलेट करके कहता है भाई एंड्रोजन सिक्रेट करो, एंड्रोजन टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट करो, तो वो कहानी है। और उससे वो स्पर्मेटोजेनेसिस में हेल्प करेगा, तो वो कहानी एक अलग कहानी है। अगर हम बात करें कि ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम यहां पर गलत हो जाएगा, ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम इसलिए गलत हो जाएगा कि सीएनएस होना चाहिए, मेल सेक्सुअल बिहेवियर फिर भी चलेगा, बट ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम नहीं आएगा यहाँ पे। तो हम ये कहेंगे कि बेटा आएगा क्या, सेंट्रल सीएनएस पर एक्ट करता है ये, और लिबिडो मेल सेक्सुअल बिहेवियर को जो है ये प्रेरित करवाता है, तो फोर्थ आ जाएगा। पिक्चर क्लियर होनी चाहिए आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा हम डिस्कस करते हैं इसमें, और अगला क्वेश्चन हमारा आ जाता है 145, और 145 अगर क्वेश्चन आ जाता है तो 145 क्या कह रहा है भाई, मैच the column वाला है। म्यूकस नेक सेल क्या छोड़ेगी भाई, म्यूकस नेक सेल जो है वो म्यूकस नेक सेल है, नाम से लग रहा है म्यूकस छोड़ेगी। बच्चों हम ये कहेंगे पेप्टिक और चेफ चीफ सेल्स वो क्या सिक्रेट करेगी, पेप्टिक और चीफ सेल जो है अगर हम बात करें कि वो जो है पेप्सिनोजन जो है वो सिक्रेट करेगी बेटा। पेराइटल और ऑक्सिंटिक सेल, ये पेराइटल और ऑक्सिंटिक सेल जो है वो क्या सिक्रेट करती है, पेराइटल और ऑक्सिंटिक सेल एचसीएल सिक्रेट करती है, उसके अलावा जो है इंट्रिंसिक कैसल फैक्टर जो है वो बनाती है। तो ये सब चीजें हम डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ते हैं बेटा कि पेराइटल ऑक्सिंटिक जो सेल्स होती हैं स्टमक के अंदर वो एचसीएल और इंट्रिंसिक कैसल फैक्टर बनाती है। पेप्टिक और चीफ सेल जो होती है वो पेप्सिनोजन का जो है वो सिक्रेशन करती है। म्यूकस नेक सेल म्यूकस छोड़ती है। तो ऑप्शन जो चला जाएगा इसके अंदर वो ऑप्शन क्या चला जाएगा भाई, ए में देख लो, ए के अंदर तो क्या होगा फोर्थ हो गया, तो ए के अंदर फोर्थ हो गया। बी के अंदर देख लो कि बी के अंदर जो है वो क्या हो गया, बी के अंदर थर्ड हो गया, ये थर्ड हो गया। सी के अंदर देख लो दोनों हो गए फर्स्ट और सेकंड, तो इसमें चला जाएगा बेटा फर्स्ट, I am sorry बेटा, फर्स्ट इसके अंदर जो है वो आंसर चला जाएगा। चलिए अगली कहानी हम देखें बेटा, अगली कहानी इसके अंदर क्या है कि अगली कहानी इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 146, 146 की अगर हम कहानी देखें, टॉर्पिडो बेटा, टॉर्पिडो जो होता है उस टॉर्पिडो के अंदर मिलते हैं इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स, इलेक्ट्रिक ऑर्गन मिलते हैं टॉर्पिडो, विद्युत मछली बोलते हो आप हिंदी में इसको, विद्युत मछली के अंदर विद्युत अंग मिलते हैं बेटा। ट्राइगन, ट्राइगन जो होती है बेटा वो ट्राइगन को आप स्टिंग रे बोलते हैं, और स्टिंग रे जो होती है उसमें पॉइजनस स्टिंग मिलता है। स्टिंग रे जो होती है ट्राइगन, उसके अंदर जो है पॉइजनस स्टिंग मिलता है, जहरीला विषैला कांटा मिलता है। तो सीधे सीधे आपका जो क्वेश्चन है इस तरह का क्वेश्चन आए हुए हैं बेटा पहले भी, टॉर्पिडो पे इलेक्ट्रिक ऑर्गन फाउंड इन, फिर उसमें ऑप्शन था टॉर्पिडो, तो वो करना था आपको, तो क्वेश्चन आए हुए हैं बेटा। विषैला कांटा पॉइजनस स्टिंग वो कहाँ मिलता है भाई, ट्राइगोन के अंदर मिलता है, तो आपको जो है ये याद रखना है बेटा, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अंदर अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है हमारा 147, 147 की अगर हम बात करें बेटा तो 147 क्या कह रहा है, water vascular system and radial symmetry found in.
भाई वाटर वेस्कुलर सिस्टम है, अगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता तो हम जो है स्पंज बोल देते, कैनाल सिस्टम होता तो स्पंज बोल देते, बट वेस्कुलर सिस्टम है और वाटर वेस्कुलर सिस्टम है तो हमें इकाइनोडर्मेटा बोलना पड़ेगा। और इकाइनोडर्मेटा का जो है मेंबर और रेडियल सिमेट्री भी है, रेडियल सिमेट्री जो होती है वो इकाइनोडर्मेटा में मिलती है, एडल्ट में मिलती है। हाँ, लार्वा में जरूर जो है वो बायलेटरल मिलती है, तो लार्वा में बायलेटरल मिलती है, बट एडल्ट में को चाहे इकाइनोडर्मेटा में को वो रेडियल सिमेट्री मिलती है। तो बच्चों हम ये कहेंगे कि इसका मेंबर इकाइनोडर्मेटा का मेंबर यहां पर सी लिली है। सी लिली को एंटेडोन भी बोलते हो आप, एंटेडोन सी लिली। और बेटा हम ये कहेंगे कि एंटेडोन सी लिली जो है वो इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है, तो ऑप्शन चला जाएगा यहाँ पे कौन सा चला जाएगा भाई, सेकंड इसमें चला जाएगा। आप कहोगे सर इसमें फ्रेश वाटर स्पॉन्ज, अरे बेटा कैनाल सिस्टम मिलता है, वाटर जो है ट्रांसपोर्ट सिस्टम मिलता है उनके अंदर। तो स्टारफिश लार्वा, बेट लार्वा के अंदर अगर हम बात करें कि लार्वा के अंदर रेडियल सिमेट्री नहीं मिलती, बायलेटरल सिमेट्री मिलती है। हालांकि स्टारफिश है इकाइनोडर्मेटा की, बट लार्वा में रेडियल सिमेट्री मिलती है भी, है ना। कौन सी लार्वा में, I am very sorry बेटा, लार्वा में बायलेटरल सिमेट्री, लार्वा में बायलेटरल सिमेट्री मिलती है। अगर लार्वा है तो कौन सी बायलेटरल, स्टिल बायलेटरल जो है वो सिमेट्री मिलती है। हाँ एडल्ट हो जाएगा स्टारफिश का, अगर एडल्ट होता तो स्टारफिश का एडल्ट होता तो फिर रेडियल सिमेट्री मिलती। तो ये कहानी है बेटा। तो नॉर्मल अगर जो है, अगर यहाँ पे सिर्फ स्टारफिश लिखी होती तब तो वो चला जाता आंसर, बट लार्वा लिखा हुआ है, ये ध्यान दीजिएगा, तो लार्वा नहीं जाएगा, है ना, बायलेटरल सिमेट्री होती। सी हेरे, सी हेरे जो है, अगर हम बात करें कि इसके अंदर सी हेरे जो होता है बेटा, ये सी हेरे जो है वो इकाइनोडर्मेटा का तो मेंबर है ही नहीं, ये तो किसका मेंबर है, हम ये कहेंगे सी हेरे जो है ये तो मोलस्का का है, तो मोलस्का का अगर मेंबर है तो इसके अंदर तो जो है वो मिलेगा ही नहीं, तो आपको ये भी गलत हो गया। तो sea lily, Antedon sea lily, इसके अंदर वाटर वेस्कुलर सिस्टम मिल रहा है और रेडियल सिमेट्री, क्योंकि सी लिली लिखा हुआ है तो जब भी उसका लार्वा और एडल्ट की बात नहीं हो तो it means adult ही माना जाएगा, तो उसमें रेडियल सिमेट्री। मेरे ख्याल से पिक्चर क्लियर हो गई होगी बेटा। आगे बढ़ते हैं हम और अगली कहानी को अगर हम देखें तो अगली कहानी क्या है भाई, अगली कहानी है बेटा जी इसके अंदर, और वो है question number, in the tissue factor favourable for the dissociation of oxygen from oxyhaemoglobin. भाई ऑक्सीहीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन टूटे, ऑक्सीजन अलग हो जाए, मतलब हीमोग्लोबिन ये कहे कि जाओ ऑक्सीजन तुम्हारा काम है, तो कहां कहेगा, टिश्यू में कहेगा। टिश्यू में लो, लो जो है, अगर हम बात करें कि ऑक्सीजन जो होती है वो पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन वो कम मिलता है, है ना। टिश्यू के अंदर अगर हम बात करें कि टिश्यू के अंदर जो है और क्या कहानी मिलेगी भाई, हाई PCO2 मिलता है। टिश्यू जो होते हैं ऑक्सीजन को काम में लेते हैं, CO2 को छोड़ते हैं, तो ये हाई PCO2 मिलेगा। बेटा वहां पर टेम्परेचर ज्यादा मिलेगा, तो टेम्परेचर जो है अगर हम बात करें कि टेम्परेचर, हाइयर टेम्परेचर टिश्यू के अंदर, ये लीजिए, वहां पर H plus concentration ज्यादा मिलेगा, और H plus concentration ज्यादा मिलेगा तो लो पीएच मिलेगा। तो ये कहानी है। तो मेरे ख्याल से अगर A D F G दे रखा है क्या किसी में? ये लीजिए ए डी एफ जी पहले में ही दे रखा है, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हम बढ़ते हैं बेटा, थोड़ा जल्दी बता रहा हूं बेटा, सॉल्यूशन है, आपको पता है वैसे भी सॉल्यूशन है, डिटेल तो आपने पढ़ी रखी है। अब तो बेटा क्या है, अब तो वो दिन आ गए जब हमने जो चीजें रिफ्लेक्सेस में भरी हुई हैं उनको जल्दी जल्दी जो है वहां पे ऐसे ऐसे सॉल्व करके आना और टॉप रैंक से सेलेक्ट हो जाना। चलिए बेटा नेक्स्ट हम देखते हैं मैच the column. Coenocyte की ये बेटा इनमें से क्वेश्चन को देखना आपके कोई ना कोई क्वेश्चन इनमें से जरूर जो है वो निश्चित रूप से आना ही आना है, कुछ न कुछ। मैंने क्लासिफिकेशन से रिलेटेड और भी क्वेश्चन जो है वो दिए थे और वो एज it is जो है बेटा उनमें से छपेंगे निश्चित रूप से। और ये जितने भी क्वेश्चन आप एनसीईआरटी कर रहे हो देखना इनमें से बहुत सारे कुछ क्वेश्चंस आपको इन्हीं कॉन्सेप्ट में वहां पे मिलने वाले हैं। बेटा हर चैप्टर का एक वेटेज रखना होता है, उसी के हिसाब से ये जो है लिमिटेड क्वेश्चन ही यहाँ पर जो है क्लासिफिकेशन के दिए। बट पूरा जो पेपर है वो पूरा पेपर इतना बैलेंस है कि इसमें से हर एक जो कॉन्सेप्ट आपको दिया गया वहां से आपको NEET के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी की ऐसी मिलने वाली हैं एज it is. बेटा कोइनोसाइट की अगर हम बात करें तो कोइनोसाइट की क्या कहानी है भाई? जो कोइनोसाइट है बेटा वो कोइनोसाइट को आप कोलर सेल्स भी बोलते हैं, और कोइनोसाइट कोलर सेल्स जो है वो करेक्टरिस्टिक जो है वो फीचर है भाई। करेक्टरिस्टिक फीचर किसका है? स्पंज का है, तो स्पंज का है तो स्पंज में कौन है यहाँ पर? स्काइफा, ये है यहाँ पर, ये चला जाएगा इसके अंदर। निडोब्लास्ट, निडोब्लास्ट की बात करें तो निडोब्लास्ट जो है नाइडेरिया के अंदर, नाइडेरिया के अंदर जो है मिलती है, सिलेंट्रेट्स के अंदर जो है मिलती है। तो निडोब्लास्ट के अंदर अगर हम बात करें नाइडेरिया सिलेंट्रेट्स का जो मेंबर है यहाँ पर वो कौन है भाई? एडेम्सिया है, है ना, एडेम्सिया है, सी एनिमोन है यहाँ पे। अगर हम बात करें बायोलुमिनसेंस, बायोलुमिनसेल वेल मार्क और जो है बायोलुमिनसेंस मिलता है, एबिलिटी टू एमिट लाइट, चमकने की पावर, ऐसे जो है, हम्म, वो जो चमकने की पावर है वो कहाँ मिलती है भाई? वो कहाँ मिलती है? आपके टीनोफोरा के अंदर। और टीनोफोरा के अंदर मिलती है तो टीनोफोरा का यहाँ पर जो है मेंबर जो हो जाता है, टीनोफोरा का मेंबर वो हो जाता है आपका प्लूरोब्रेकिया, ये टीनोफोरा का मेंबर हो जाता है। तो चलिए निशान भी लगाई देता हूं मैं। ये कोइनोसाइट की अगर हम बात करें तो ये तो स्पंजेस के अंदर जो है मिलती है, ये लीजिए स्काइफा। निडोब्लास्ट जो मिलती है, ये निडोब्लास्ट की अगर हम बात करें कि ये सिलेंट्रेट्स के अंदर मिलती है, ये लीजिए एडम्सिया। बायोलुमिनसेंस की बात करें तो ये जो है टीनोफोरा में मिलती है, तो प्लूरोब्रेकिया टीनोफोरा का मेंबर है। फ्लैम सेल्स की अगर हम बात करें बेटा तो फ्लैम सेल्स ज्वाला कोशिकाएं कहते हैं हिंदी में, ऐसा लगता है बोर्ड पे जैसे तो आग लग गई हो, ज्वाला लग गई हो। तो बेटा ज्वाला कोशिकाएं फ्लैम सेल्स ये कहाँ मिलती हैं? फ्लैम सेल्स जो होती हैं ये फ्लैम सेल्स प्लेडी हेलमंथीज में मिलती है। तो प्लेडी हेलमंथीज का मेंबर दे रखा है कभी, तो प्लेडी हेलमंथीज में जो है मेंबर दे रखा है टीनिया, ये लीजिए प्लेडी हेलमंथीज का मेंबर जो है वो टीनिया टैपवर्म दे रखा है। मस्कुलर फेरिक्स, मस्कुलर फेरिक्स जो है वो कहानी है एस्केहेलमंथीज की, और एस्केहेलमंथीज का मेंबर अगर दे रखा है तो वो कौन दे रखा है? वो एस्केरिस दे है वो दे रखा है। पैरापोडिया लेटरल अपेंडेजेस जिनसे वो स्विमिंग करती है और स्विमिंग करके साथ में जो है वो कहती है कि भाई थोड़ा दूर तैरो, कौन?
मेल को कहती है फीमेल। क्यों कह रही है वो? इसलिए कह रही है सेक्सेस आर सेपरेट। तो सेक्सेस सेपरेट की जो कहानी जो बनती है वो बनती है नेरीज के अंदर। नेरीज जो होता है वो किसका मेंबर होता है? नेरीज जो होता है वो नेरीज जो है वो एनालिडा का मेंबर है, और एनालिडा का वो मेंबर है जो डायोशियस है। अर्थवॉर्म और लीचेज जो होते हैं वो मोनोशियस होते हैं, और वो जो होता है वो डायोशियस होता है। तो अगर हम बात करें कि नेरीज के अंदर पैरापोडिया मिलते हैं और पैरापोडिया मिलते हैं, तो बेटा यहाँ पर अगर हम बात करें, ये लीजिए नेरीज, ये मिल जाएगा इससे पैरापोडिया नेरीज। बेटा हम ये कहेंगे मेलपीजियन ट्यूबुल बहुत अच्छे से जानते हो आप, कॉकरोच के अंदर भी मिलता है मेलपीजियन ट्यूबुल, आर्थ्रोपोडा के अंदर मिलता है। तो आर्थ्रोपोडा का मेंबर ये कॉकरोच दे ही रखा है यहाँ पर, ये लीजिए तो कॉकरोच दे रखा है। रेडुला, रेडुला जो है वो फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन होता है, वो file like rasping organ mouth में से निकल के बाहर आता है और कहता है बेटा मेरे लिए ला, क्या ला, लाडू ला, अरे बेटा रेडुला है ये। तो ये जो रेडुला है, ये रेडुला जो है वो मिलता है किसके अंदर? ये मिलता है बेटा जी हम ये कहेंगे पाइला के अंदर, एप्पल स्नेल के अंदर। पाइला दे रखा है क्या एप्पल स्नेल? हाँ बिल्कुल दे रखा है, ये पाइला दे रखा है, एप्पल स्नेल दे रखा है। Water vascular system, water vascular system की अगर हम बात करें तो water, water transport system, canal system sponges के अंदर मिलता है, बट वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो होता है वो इकाइनो डर्मेटा के अंदर जो है वो मिलता है water vascular system. Water vascular system का एक खास काम और ये भी है, ये क्या कर रहा है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम की हेल्प से ये लोकोमोशन भी करते हैं। तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो होता है वो इकाइनोडर्मेटा का, और इकाइनोडर्मेटा में अगर हम बात करें कि इकाइनोडर्मेटा का भाई मेंबर दे रखा है कि इसके अंदर, इकाइनोडर्मेटा का जो मेंबर दे रखा है वो अगर हम बात करें तो बिल्कुल दे रखा होगा यहां पर, वो कुकुमेरिया है क्या, सी कुकुम्बर, कुकुमेरिया सी कुकुम्बर वो दे रखा है। प्रोबोसिस ग्लैंड, प्रोबोसिस ग्लैंड की अगर हम बात करें तो प्रोबोसिस ग्लैंड जो होती है वो मिलती है किसके अंदर, वो मिलती है हेमिकोर्डेटा के अंदर, और हेमिकोर्डेटा के अंदर प्रोबोसिस ग्लैंड मिलती है। तो हम ये कहेंगे इसका जो मेंबर है वो बैलेनोग्लोसस है, सैकोग्लोसस है, यहाँ सैकोग्लोसस दे रखा है बेटा, तो ये सैकोग्लोसस यहाँ पर दे रखा है। तो मेरे ख्याल से आप लोग जब मैच कराओगे, एक दो मैच कराने से ही आपको पता लग जाएगा। आपको लगेगा क्वेश्चन बहुत बड़ा है, लेकिन इतना बड़ा नहीं है, एक दो मैच कराओगे इससे पता लग जाएगा। वो कोइनोसाइट फर्स्ट आपने मैच कराया, तो फर्स्ट को अगर आपने कोइनोसाइट को कॉलर सेल्स को मैच कराया तो कोइनोसाइट जो है वो कहाँ मिलती है, स्पंजेस के अंदर, स्काइफा उससे मैच कर रहा है आई, तो फर्स्ट से आई मैच कर रहा है भाई, फर्स्ट से जो है वो आई मैच कर रहा है, ये लो। चलो एक और मिला के देख लेते हैं, वैसे पहले से ही पता लग गया पर और भी मिला के देख लेते हैं। सेकंड नीडोब्लास्ट, जो नीडोब्लास्ट मिलती है वो किसमें, नीडोब्लास्ट जो है सिलेंट्रेट्स में मिलती है। सिलेंट्रेट्स का जो मेंबर है, नाइडेरिया का जो मेंबर है, नीडोब्लास्ट मिलती है सिलेंट्रेट्स में, नाइडेरिया में। वो जो है अगर हम बात करें उसका मेंबर यहाँ दे रखा है एडम्सिया एच दे रखा है, तो सेकंड में एच, तो मेरे ख्याल से ये लाइन निकल के आ जाएगी। आप देखना बेटा, फोर्थ जो है इसमें आंसर चला जाएगा। क्या मेरी बात क्लियर है आपको? से यस और नो? अगर क्लियर है तो बहुत ही बढ़िया बेटा, वेरी गुड मेरे प्यारे बच्चों। अगली कहानी हम शुरू करें इसमें।
अगला जो क्वेश्चन है वो है 150, और 150 जो क्वेश्चन है वो हमसे क्या कह रहा है भाई, 150 क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि several gene called cellular oncogene, C on, proto oncogene, एक ही चीज के नाम। हम ये कहेंगे सेलुलर ऑन्कोजीन को शॉर्ट में सी ऑन को बोल दो या प्रोटो ऑन्कोजीन बोल दो, have been identified in normal cell which when activated under certain condition could lead to oncogenic transformation of the cells. तो ये जो है ये सारी कहानी, ये सारी जो है कहानी मैं नहीं कह रहा हूं, ये कह रही है आपकी संजीवनी, आपकी एनसीईआरटी। आपकी एनसीईआरटी कह रही है कि ये जो है चीजें अगर मिलती हैं, ये cellular oncogene, C on, proto oncogene ये मिलती हैं तो सर्टेन कंडीशन में जो है वो क्या हो सकता है कि जो है कैंसर जो है वो हो सकता है ये जीन मिलने से। तो बेटा ये एनसीईआरटी के ऐसे कैसे लाइन है, फर्स्ट ऑप्शन इसमें चला जाएगा। क्यों? क्योंकि ट्यूमर सप्रेसर जीन आप देख रहे हो, इस ये यहां पर जो है एनसीईआरटी ने सप्रेसर का, तो सप्रेसर का मेन तो वैसे ही संदमन हो गया, तो ये इसका कोई रोल नहीं है। तो यहां पर अगर हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन चला जाएगा। तो आपको पिक्चर क्लियर हो गई होगी बेटा। इसको मैं क्लास में जो लेक्चर होते हैं उस हिसाब से भी जो है मैं ले सकता हूं, ले सकता था, लेकिन क्लास में जो लेक्चर होते हैं बेटा उसमें टाइम लगता है चीजों को, और अब आप साल भर की अच्छे से स्टडी कर चुके हो, अब आपको चीजें जो है ना फास्ट स्पीड से चाहिए। बल्कि मुझे तो लग रहा था इससे भी ज्यादा फास्ट स्पीड से बतानी चाहिए अब तो चीजें। कारण क्या है, एग्जाम बिल्कुल हमारे सामने है, NEET जो है बिल्कुल आ चुका है हमारे सामने, तो अब चीजों को धीरे धीरे नहीं, अब फास्ट स्पीड से करके और एनसीईआरटी को फास्ट स्पीड से फास्ट रिव्यू करके ऐसे करके और हमें सेलेक्ट हो जाना है, और सिर्फ सेलेक्ट ही नहीं होना, टॉप रैंक से सेलेक्ट होना है। Wish you all the best, bye बच्चों।
Question number 129, identify the given structural formula and select the correct option. नीचे दिए गए संरचनात्मक सूत्र को पहचानिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। आपके सामने दो डायग्राम दे रखे हैं और दो में से आपको पहचानना है कि इसमें से प्यूरिन कौन सा है और पिरिमिडिन कौन सा है। तो प्यूरिन राइबोसोम ये तो होगा नहीं, प्यूरिन ये भी नहीं है। अब इसमें कंफ्यूजन है कि भाई इसमें प्यूरिन कौन सा है फर्स्ट और बाद में कौन सा है पिरिमिडिन, उसको सीक्वेंस में देखें तो याद रखना ये तो कौन सा आपके प्यूरिन हो जाएगा, ये कौन सा हो जाएगा आपके पिरिमिडिन हो जाएगा, ठीक है, ए जी और सी यू टी पिरिमिडिन के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे 129 के अंदर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। Next, transfer of amino group from one amino acid to the keto group of keto acid is catalysed by. एक एमिनो अम्ल में कीटो अम्ल के कीटो समूह पर एमिनो समूह का रूपांतरण, एक एमिनो अम्ल में कीटो अम्ल के कीटो समूह पर एमिनो समूह का क्या होता है रूपांतरण। तो इसके लिए एक एंजाइम काम में आता है जिसका नाम क्या है, ट्रांस एमिनेज। बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है, ये ट्रांस एमिनेज जो है वो एंजाइम काम में आता है। तो ये काम में नहीं आएगा, ये काम में नहीं आएगा और ये भी काम में नहीं आएगा। तो 130 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 131, निवेशी निष्क्रियण किससे संबंधित है? इंसर्शनल इनएक्टिवेशन किससे संबंधित है? इसका मतलब क्या होता है कि जैसे ये प्लाज्मिड है, इस प्लाज्मिड के अंदर वांछित डीएनए प्रवेश किया है कि नहीं किया है, तो इसके लिए अपन एक टर्म काम में लेते हैं और वो टर्म आपके सामने है इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। और ये बताता है सिलेक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट कि वांछित डीएनए या डिजायरेबल डीएनए उसके अंदर इंट्रोड्यूस हुआ है कि नहीं हुआ है। तो 131 का क्या जाएगा? Fourth option. Next, what is true for plasmid? Plasmid are widely used in gene transfer. These are found in virus. और plasmid contain gene for vital activities, these are main part of chromosome. तो बेसिकली याद रखना है, प्लाज्मिड जो होता है वो जीन ट्रांसफर या जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए काम में आता है, वायरस में नहीं होता है। वाइटल एक्टिविटीज के लिए मेन डीएनए होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोइड बोलते हैं या केंद्रकाभ बोलते हैं। और मेन पार्ट ऑफ क्रोमोसोम जो है वो न्यूक्लियोइड मेन है, बट वो मेन पार्ट कंसीडर नहीं होता है, प्लाज्मिड है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 132 का क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, next, the first transgenic cow Rosie produce alpha lact albumin, बिल्कुल सही है। तो रोजी और अल्फा लैक्ट एल्बुमिन है, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, right. Next, a bioreactor 100 to 1000 liter of culture medium, it provide optimum growth conditions for host cell. तो बायोरिएक्टर के अंदर कौन-कौन सी कंडीशंस होती है? देखो टेम्परेचर होता है, बिल्कुल सही है, विटामिन्स भी होते हैं, पीएच भी होता है, और अगर अपन कहें तो ऑल सारे देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इसमें सारे आ जाएंगे, तापमान भी आ जाएगा, विटामिन भी आ जाएगा, पीएच भी आ जाएगा, तो ये सारे के सारे इसके अंदर क्या रहेंगे, अवेलेबल रहेंगे या प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा इसमें, राइट हो जाएगा। ठीक है।